श्री प्राणनाथ प्यारे की। चर्चा प्रारंभ होत है, सुनो साथ चित दे। भजो राज श्यामा श्री प्राणनाथ, सखी जीवन हमारा ये, सखी जीवन हमारा ये। श्री महामती कहे ए मोमिनो, भया चर्चा का बखत। अब तुम सुनियो चित दे। लाल आगे आए बैठे इन तखत, लाल आगे आए बैठे इन तखत। बोले श्री प्राणनाथ प्यारे की। महामती कहे ये साथ जी, ये बात बड़ी बुजरक, एक जरा में न कह सको। लाल कहिया गजे माफक, लाल कहिया गजे माफक। अब कहूँ तीसरे पहर की। धामधनी अक्षरातीत ये बीतक साहेब के घटनाक्रम का वर्णन करवा रहे हैं। कल के घटनाक्रमों को जोड़ते हुए कल हमने अष्ट पहर, दिन के चार पहर और रात के चार पहर, सुबह से छह बजे प्रातःकाल छह बजे से लेकर दूसरे दिन प्रातःकाल छह बजे तक आठ पहर, एक पहर तीन घंटे, एक पहर में आठ घड़ी, वैसे आठ पहर की चौसठ घड़ी। और कल हमने दो पहर के घटनाक्रमों को सुना।
पहला पहर और दूसरा पहर, दो प्रहरों का घटनाक्रम कल हमने सुना। प्रथम घटनाक्रम में हमने देखा कि श्री जी की सेजिया सैया बिछाने में कौन कौन सुंदर साथ सेवा कर रहे हैं और किस प्रकार से सेवा की। एक अक्षरातीत के स्वरूप की पहचान कर कर धाम धनी को रिझाया। सेजिया से उठे, उसी के बाद हमने देखा जल पिलाने की सेवा छबीलदास जी की। और श्री जी जब सुबह को अरुणोदय के समय उठते हैं, उसी के बाद जो जो सुंदर साथ की सेवा है वो सब सुंदर साथ पहले ही उपस्थित हो जाते हैं वहां। और श्री जी भी रीझ के भी सेवा देते और सुंदर साथ ने भी धाम धनी के स्वरूप में पहचान कर ली है। वो कई बार अपनी सेवा को मांगते हैं कि धनी आप रीझ के मेरे को ये सेवा दे दीजिए ना। और छह से नौ बजे तक जो पहला पहर चला, उसी सो प्रसंग में श्री जी का जो वस्त्र पहनाने की सेवा, पावड़े बिछाने की सेवा और घनश्याम भाई हरिवंश भाई के घर जाने के समय की सेवा, इस सब सुंदर साथ ने जो सेवा की, सिर्फ ऐसा नहीं कि सुंदर साथ ही सेवा कर रहे थे और धामधनी को रिझा रहे थे। और बाद में हमने दूसरे पहर में देखा कि कैसे श्री जी की दाएं और बाएं केशवदासी और लालदासी बैठकर रेवल पर धर्म ग्रंथ पधराए। जयंती काका ने संदूक से लेकर सब धर्म ग्रंथ पधराए। और जब चर्चा प्रारंभ हुई श्री जी की, तो दूसरे पहर में श्री जी सवा ग्यारह बजे तक जब चर्चा चलती रही, बाद में जीर्णा भी हुआ, स्नान हुआ और उसी के बाद भोजन प्रसाद की सेवा भी हमने देखी। तो सिर्फ सुंदर साथ ने ही राज्य को नहीं रिझाया, सामने राज्य ने भी सुंदर साथ को, मैंने कल बोला था ने, आशिक और मासुक, प्रिया और प्रियतम, दोनों एक दूसरे से कैसे रिझाते हैं।
ये कल हमने पूरा सेवा का भाव विस्तार से सुना। आज हम तीसरे पहर का प्रारंभ करेंगे। तो आगे की चौपाई में देखा कि महामती कहे साथ जी ये बात बड़ी बुजुर्ग। महामती जी अपने स्वरों में क्या कह रही है कि हे सुंदर साथ जी, धामधनी की सेवा को जो सुंदर साथ ने रिझाने की अलग अलग जो सेवा की है, वो बात बहुत महिमापूर्ण है, गरिमापूर्ण है, गरिमामयी है। मैं इस झूठे शरीर से, इस झूठी जुबान से कैसे वर्णन करूं? तो भी धामधनी की कृपा से मैंने थोड़ा कुछ अंश मात्र वर्णन किया। और आगे तीसरे पहर में अब कहूँ तीसरे पर की बीतक जो सयन सो तुम सुनियो निके कर दिल के रे कानन। हे सुंदर साजी, अब मैं तीसरे पहर अर्थात बारह से तीन बजे तक सुंदर साथ ने अपने धाम धनी को कैसे दिल में अनंत प्रेम, अनंत भाव भरकर, कैसे प्रेम भरा, भाव भरा, क्योंकि धनी के स्वरूप की पूर्ण पहचान हो चुकी है। तो जिस तरह से रिझाया उसका वर्णन हम आगे करने जा रहे हैं। तो हे सुंदर साजी, ये भौतिक कानों से नहीं, ये भौतिक नेत्रों से नहीं, लेकिन आत्मा की चक्षु से देखिए, आत्मा के कानों से आप सुनिए। ये कोई नश्वर जगत की या नारायण तक की कोई लीला नहीं है जो सपने में बनती है और मिटती है। ये तो अक्षरातीत सच्चिदानंद प्राण वल्लभ, जिसको धर्म शास्त्रों में पूर्ण ब्रह्म परमात्मा एक पर ब्रह्म के लिए युगों युगों से सृष्टि खोज खोज के थक गई। हम आज कितने दिनों से सुनते आ रहे हैं, कई ऋषि महर्षि पैगंबर तीर्थंकर अवतार तपस्वी, लेकिन कोई दिशा नहीं पाए। ये परम धाम का वर्णन धामधनी ने इस नश्वर जगत में सपना के ब्रह्मांड में किया। बाकी तो श्रृंगार ग्रंथ में बताया कि नींद उड़े रहे न सुपना और सुपने में देखना हक। वैसे तो जब हमारी नींद टूटती है उसी के साथ ही सपना खत्म हो जाता है, लेकिन राज्य ने कैसे अनहोनी घटना की कि नींद भी उड़ गई और सपना भी रहा। और इस सपना के ब्रह्मांड में जागृतता की बात, और जागृतता की नहीं, सिर्फ जागृतता में हकीकत परमधाम के 25 पक्ष की लीला शोभा की नहीं, जागृतता में मार्फत की पांचवी होम शयन के मंदिर, रंग परवाली मंदिर, कैसी एक के अंदर एक डूब जाने की, राज्य अपना रूह के अंदर डूब के पूरा पूरा ही शयन की जो लीला मैंने एक दिन ली थी कि ये मार्फत की लीला राज्य ने यहां जाहिर की और अपने दिल की पूर्ण पहचान धाम धनी ने इस नश्वर ब्रह्मांड में हम सब आत्माओं को जगाने के लिए करवाई कि सुंदर साथ जी, तुम परम धाम में जो बात नहीं जान पाए थे, जो पूर्ण पहचान नहीं कर पाए थे, ये पहचान मैं यहाँ करवाई। तो आगे जो जो सुंदर साथ की तीसरे पहर में सेवा शुरू होती है, यहाँ तीसरे पहर में पहले प्रेमदासी श्री जी को पहनाने के लिए सुथनी पायजामा लेके आते हैं और नंदराम जी थैली में गोटा और कंठपी रोज के लिए अपने पास ही रखते हैं, क्योंकि रोज ये क्या सोचते हैं कि अरे ये मेरे धाम धनी के गोटा है, ये कंडपी है, कभी भी सेवा के लिए जरूरत पड़ जाएगी। तो नंदराम जी अपने झोली के अंदर वो गोटा और कंडपी रखते थे। श्री जी जब पलंग पर लेटते थे, क्योंकि 12 से 3 बजे का समय है वो शयन का समय, वैसे श्री जी शयन नहीं करेंगे, आप, आप आगे चर्चा में सुनेंगे, लेकिन 12 से 3 बजे का जो शयन का समय, उसी समय श्री जी पलंग पर लेटते हैं तो श्री जी के चरण दबाने की सेवा करने वाले सुंदर साथ पहले ही वहां उपस्थित हो जाते हैं। और धामधनी, ऐसा नहीं मैंने अभी बोला ने कि ऐसा नहीं हम ही रिझाते हैं, धामधनी भी रूहों को इतना सुख देते हैं, असीम अनंत कि जिसकी कोई सीमा ही नहीं है। धामधनी रूहों के साथ जब रिझाने के लिए श्री जी के पलंग पर चारों ओर आसपास में भी घेर कर सब रूहें सब सखियां बैठ जाती है और श्री जी भी प्रेम भरी कैसी मीठी रसना से मीठी बातें करते हैं और परम धाम के अनंत सुख देते हैं, परम धाम के अनंत सुख देते हैं वहां।
और श्री जी के चरण दबाने की सेवा कौन करने के लिए आते हैं? वीरोबाई। वीरोबाई श्री जी के चरण तत्पश्चात सुंदर साथ चरणों में प्रणाम करके अपने अपने जगह वो चले जाते हैं। और जब श्री जी पलंग पर लेटते हैं उसी समय जीजी बाई रोज की बस उसकी यही रहती थी कि जब श्री जी पलंग पर लेटे तब जीजी बाई आ जाती थी और श्री जी हमारे धाम के धनी प्राणों के प्रीतम प्राण वल्लभ जीजी बाई पर प्रेम भरी एक थपकी लगाते थे। देखो उसी के अंदर कितना प्रेम भरा होगा। किसी के अंदर? जीजी बाई के अंदर, क्योंकि स्वयं धाम के धनी के हाथों से थपकी, राज जी के हाथों ने स्पर्श किया। कितना बड़ा सौभाग्य ये जीजी बाई का। और दोनों टाइम जब भी सेवा श्री जी पलंग पर लेटे बस जीजी बाई आई गई और सैया पर होने वाली श्री जी की सेवा में देखो महिला स्वरूप दे सुंदर साथ राधा बाई इतना माधुर्य, इतना अंदर अंदर प्रेम भर के श्री जी के एक हाथ को वो पकड़ती है और दूसरे हाथ से सिर को खुजलाती है। ये कौन सुंदर साथ है? राधा बाई। मैंने कल भी बताया था कि सुंदर साथ जी प्रेम की उस चरम सीमा की ये लीला है। ये सांसारिक संसार के जीवों को ये नहीं समझ में आती। यहाँ तो शरीर का आभास ही नहीं रहता, चाहे कोई महिला हो चाहे कोई पुरुष सुंदर साथ हो, कोई विकार वासना का तो कोई आभास ही नहीं रहता। प्रेम और वासना में दोनों के बीच में बहुत अंतर है। तो यहाँ सुंदर साथ जी सब वासना इच्छा उससे ऊपर उठकर प्रेम की पराकाष्ठा की लीला बंगलाजी दरबार में हो रही है। और उसी के बाद गुलजी और अगरदास जी भी, सिर्फ वीरोबाई नहीं, गुलजी और अगरदास जी भी श्री जी के चरण दबाने की सेवा के लिए दोनों ही सेवा में उपस्थित रहते थे। इसी समय कल मैंने मयाराम भाई का बताया था। तो मयाराम भाई क्या करते हैं, उसकी झोली में सब चीजें तो रखते थे, यहाँ इसी समय मयाराम भाई आते हैं और आके परमधाम की वाणी का गायन करते हैं।
और धाम धनी प्रसन्न होकर मयाराम भाई के अंदर परम धाम के मनोरथ पूर्ण करने की जो चाहना है, यहाँ के नहीं, मैंने एक दिन बोला था रास ग्रंथ की अंतिम चौपाई के मन के मनोरथ पूर्ण किए मारे वाले अनेक वार, वारणे जाय श्री इंद्रावती मारा आत्म के आधार। तो यहाँ मायाराम भाई इतनी प्रेम से वाणी का गायन करते हैं कि उसकी दिल की जो परम धाम की जो भी कामनाएं इच्छा है वो सब पूर्ण हो जाती है। क्या गाते? हमारा जो रंग महल है ना सुंदर साथ जी, बीच में पहला पक्ष मध्य नौ भोम और दसवीं आकाशी वाला एक भोम ऊंचे चबूतरे पर और अनेक रत्नों से जलकारो जलकार करते हुए रंग महल जो शोभायमान हो रहा है, वो रंग महल की नवमी भोम है, वो दूरदर्शी का है। हम प्रथम भोम से शोभा देखें तो प्रथम भोम में क्या क्या विशेषता है? शोभा तो सब भोमों में बनी है, लेकिन विशेषता क्या है? प्रथम भोम में रसोई की हवेली और मूल मिलावा, दूसरी भोम में भूल भुलवनी और खड़ोकली, तीसरी भोम में परसाल दहलान चबूतरे की सब शोभा, और चौथी भोम में नीरत की हवेली, पांचवी भोम में रंग परवाली मंदिर शयन के मंदिर, और छठी भोम में सुखपाल और तख्तरवा वहां रहते हैं, और सातवीं भोम में दो ताड़ी झूले की शोभा, और आठवीं भोम में चार ताड़ी जुड़े की शोभा, और नौवीं भोम में दूरदर्शी का राज्य चारों दिशाओं में, क्योंकि जो आगे रोस है वहां पूरी बड़ी रोस बन गई है, और फिर ते सिंहासन और कुर्सी की भी शोभा बनी है। तो जब हम नौवीं भूमि में दूरदर्शिका में बैठते हैं तो मान लो हम पूर्व में बैठे हैं तो पूर्व में धामधनी क्या बताते हैं कि सुंदर साजी देखो, पूर्व में नीचे चांदनी चौक से देखो, फिर आगे सात वनों को देखो, फिर वन की रोस, पुखराजी रोस, पाल को देखो, तीन सीढ़ी नीचे उतरो तो जल रोस को देखो, आगे जमुना जी को देखो, और अक्षरधाम की ओर भी जलरोस छुटक छुटक दोनों ओर जलरोस पे देहुरिया और पाल, और उधर की ओर भी सात वन अक्षरधाम, उसके पीछे भी क्या आया है?
तीसरी परिक्रमा के अंदर, ये दूसरी परिक्रमा के अंदर अक्षरधाम की शोभा पूर्ण हो जाती है। उसी के बाद वहां भी महावन के ऐसे कई वृक्ष वहां तक गए हैं और उसके बाद जवेरों की नहर और फिर जो चौथी परिक्रमा है उसमें दक्षिण दिशा में तो माणिक पहाड़ है, लेकिन पूर्व दिशा में बड़ोवन, मधुवन और महावन की शोभा आई है। और उसी के बाद पांचवी परिक्रमा में वन की नहर, छठी में चार हार हवेली छोटी रांग और सातवीं परिक्रमा में बड़ी रांग, आठ सागर और आठ जिमी। तो पूर्व दिशा में सर्वरस सागर धामधनी दिखाएंगे। ऐसी और जब हम दक्षिण दिशा की ओर आएंगे तो धामधनी क्या बताएंगे? नीचे रंगमहल तो रंगमहल को लगते हुए बट पीपल की चौकी और कुंज निकुंज वन, ओज को सर तालाब, चौबीस सांस का महल, माणिक पहाड़, बीच में जवेरों की नहर और माणिक पहाड़, वन की नहर, बड़ोवन मधुवन और महावन, छोटी रांग चार हवेली और दक्षिण दिशा में नीर सागर, रूहों की हम सखियों की शोभा लाल रंग का। और जब कोने में वैसे तो नूर, नीर, क्षीर, दधि, द्रुत, मधु, रस और सर्वरस, चार कोने और चार दिशा के आठ सागर है, लेकिन दक्षिण दिशा में नीर सागर रूहों की शोभा का सागर है। और जब पश्चिम दिशा में हम बैठते हैं तो नीचे रंगमहल को लगते हुए नीचे नूरबाग, ऊपर फूलबाग, अनवन, दुबदुलीचा, पश्चिम का चौगान और आगे जवेरों की नहर और बड़ोवन, मधुवन, महावन, वन की नहर, छोटी रांग चारा हवेली और दक्षिण दिशा में दधी सागर, हरे रंग का, नीले रंग का, राजी श्यामा जी के श्रृंगार का सागर। और जब उत्तर दिशा में हम बैठते हैं तो नौ विमोह से क्या बताते कि सुंदर साजी नीचे की ओर देखो तो रंग महल को लगते हुए चालीस सांसों में लाल चबूतरा, बाद में खड़ोकली, ताड़वन, बड़ोवन, मधुवन, महावन, पुखराज पहाड़, जवेरों की नहर फिर बड़ोवन मधुवन महावन वन की नहर, छोटी रांग चार और हवेली, और उत्तर दिशा में मधुसागर, श्याम रंग के इलम के सागर। वैसे चारों दिशा और चारों कोनों की शोभा बताते धामधनी दूरदर्शिका में हम जब आगे झरोखे में चारों ओर बैठते तब यहाँ धामधनी ने चौपाई बताई कि नजरों सब आवत है इन ऊपर की बैठक, नजरों सब आवत है इन ऊपर की बैठक, देख दूर की बातें करे रंग रस उपजावे हक, नजरों सब आवत है इन ऊपर की बैठक, नजरों सब आवत है इन ऊपर की बैठक। और ऊपर दसवीं भूमि में सुख चांदनी चढ़ाय के पूनम की मध्य रात, सुख चांदनी चढ़ाय के पूनम की मध्य रात, ये सुख कौन देवे माँ सुख बिना, ये सुख कौन देवे माँ सुख बिना, इश्क अंग भीगेगा, सुख चांदनी चढ़ाय के पूनम की मध्य रात। यहाँ धामधनी ने हमको नवमी भूम दूरदर्शी का चारों ओर दिशाओं की शोभा दिखाई। और दसवीं भूम जब शरद पूर्णिमा की रात्रि होती और हम वहां दोपहर के तीन बजे से गए और रात्रि के कब आएंगे? सीधे ही नौ बजे आएंगे। तब तक की लीला चांदनी, आकाशी चांदनी, रंग महल की आकाशी चांदनी में चलती रहती है। और आगे जगन्नाथ भाई तबु तंबूरे के तारों पर कितना अति मधुर स्वरों में धाम वर्णन गाते हैं। और धाम धनी पोढ़ने के समय कैसे पूरा अंदर दिल देकर एकाग्रता से वो सुनते हैं, क्योंकि जगन्नाथ भाई तंबूरों के तारों से यहाँ धाम वर्णन। अब आओ रे इश्क भानु हम, अब आओ रे इश्क भानु हम। देखु वतन अपना निज धाम, करो चरण तले विश्राम, अब आओ रे इश्क भानु हम। देखु वतन अपनो निज धाम, करो चरण तले विश्राम। विलसु पिया जीसो प्रेम काम, विलसु प्रिया जीसो प्रेम काम, अब आओ रे इश्क भानु हम। ये कौन गा रहे सुंदर साची? जगन्नाथ भाई तंबूरे के तारों पर। और पूरा धाम वर्णन। यहाँ महामती जी क्या कह रही है कि इश्क हे प्रेम, तू मेरे अंदर आ जा तो मेरी हाम, मेरी इच्छा है। क्या इच्छा है? ये परम धाम, मेरा निज वतन, घर देखने की इच्छा है। जो ये प्रेम तू मेरे अंदर आ जाएगा ने, तो मैं ये पूरा परम धाम को देखूंगी। इतना नहीं, विलसु करू चरण तले विश्राम, धाम धनी के चरणों में बस पल पल वो सानिध्य में रहूं। और विलसु पिया जी सो प्रेम काम, प्रेम काम बस आशिक के अंदर हर क्षण मासूक के लिए रिझाने की, प्रेम करने की जो इच्छा बनी रहती है, और मासूक के दिल में भी अपने आशिक के लिए रिझाने की जो प्रेम की एक पराकाष्ठा की अंदर जो इच्छा बनी रहती है, उसको कहते प्रेम काम। तो यहाँ बताया कि हे धनी, बस मैं आपके शोभा सिंगार, आपके धाम दिल में बस में डूब जाऊं, एक एक अंग को देखते हुए। विलसु प्रिया जी सो, कैसे हमारी आत्मा यहाँ से परम धाम पहुंचेगी और धाम धनी के साथ, क्योंकि परात्म नहीं राज्य के साथ विलास करेगी, वो नहीं विहार करेगी, क्योंकि परात्म के अंदर तो सबकी जागनी एक साथ होगी। यहाँ से हमारी आत्मा सुरता के स्वरूप में जो हमारी आत्मा यहाँ आई है, वो परम धाम पहुंचकर धाम धनी के स्वरूप में और 25 पक्ष में विचरण करेगी। और उसी के बाद धाम वर्णन के अंदर बहुत लीला का सुख दिया है। परम धाम में जो अष्ट पहर, आठों पहर जो लीला चलती है ना, सुबह से छह बजे से लेकर, मैंने कल भी बताया था कि सुंदर साथ जी वहां कोई समय नहीं है, लेकिन यहाँ के हिसाब से एक एक लीला को धामधनी ने जो वर्णन किया है, तो उसी के बाद उसमें तीजी भोम की जोपड़ साल ये भी आएगा। दाहिनी तरफ दूजा जो मंदिर आए बैठे ताके अंदर शिरा श्री ठकुरान जी प्रथम भौम में विराजमान भये, ये भी आएगा और भोग भी आएगा। और उसी के बाद दाहिनी तरफ दूजा जो मंदिर आए बैठे ताके अंदर नीलो ने पीलो रंग कहीं उठत तरंग, तो ये सब आठ पहर, फिर दूसरा पहर शुरू होता, तब तक की पूरी लीला धाम वर्णन के अंदर समाविष्ट हो गई है। तो ये यहाँ कौन गाते? जगन्नाथ भाई। और धामधनी के पढ़ने के समय और कितना धामधनी एकाग्रता से सुनते हैं। और गजपत भाई गंभीर स्वरों में अपने मुख से वाणी का गायन करते हैं। और इतना नहीं, बीच बीच में साक्षी भी संतों की वाणियों की देते और अप, अपने प्रियतम के विरह का जो दर्द है ना, वो गजपत भाई के धाम दिल में बहुत कुट कुट कर भरा हुआ है। और श्री जी के पौढ़ने के समय सब सुंदर साथ की बस एक ही इच्छा रहती है कि बस धाम की वाणी गाओ, परम धाम की अखंड वाणी गाओ, और अखंड वाणी गाने से हमारा सब कार्य पूर्ण हो जाएगा। और गजपत भाई भी तन मन से सब कुछ अपना समर्पित कर दिया धामधनी के चरणों में, सब कुछ न्योछावर कर दिया है, अपने लिए कुछ भी धन रखा ही नहीं, क्योंकि धामधनी की पहचान हो चुकी है। और नंदू करके जो सुंदर साथ है, वो रोज ही दोनों समय श्री जी के पलंग के पास आकर गाते रहते। और कब तक गाते रहते? जब तक दूसरी बारी वाले सुंदर साथ नहीं आते तब तक। बस उस दिल में क्या भाव रहता नंदू के दिल में कि मेरी तब तक ये सेवा रहेगी, क्योंकि जो अभी कोई दूसरी बारी वाले नहीं आए, मैं बीच में से यहाँ से मेरी सेवा पूरी हो गई, वो जो आने वाली बारी को अभी देर लगी तो मेरी सेवा चलती रहेगी, क्योंकि जो मैं बीच में से सेवा छोड़ दूंगा तो मेरा प्रेमी कलंकित हो जाएगा। सुनिए सुंदर साथ जी, कितना दर्द है सब सुंदर साथ के दिल में, कितनी निष्ठा है सब सुंदर साथ के। अपनी गजपत भाई के धाम दिल में देखा कितना दर्द है। और आगे शेख बदल भाई अपने साथ सहयोगों को लेकर गाने के लिए आते हैं और शंभू भाई साथ में स्वर पुरते हैं। उसी के साथ और भी सुंदर साथ रहते, कौन कौन? बख्तावर, अमृत कुंडली, संपत, ये सब बहुत प्रेम से धामधनी की वाणी गाते हैं। और सुंदर साथ कैसे गाते? वाणी मेरे पीयू की न्यारी जो संसार, वाणी मेरे पीयू की न्यारी जो संसार, निराकार के पार थे, निराकार के पार थे, तीन पार के भी पार, वाणी मेरे पीयू की न्यारी जो संसार। तो कैसे मीठे स्वरों में सुंदर साथ जी ये वाणी का गायन करते थे। और ये गाने में जो सुंदर साथ गा रहे थे ने, वो सब सुंदर साथ के दिल में तो सुख उत्पन्न होता था, लेकिन जो सुंदर साथ सुन रहे थे उसी के दिल में तो और सुख उत्पन्न होता था। और पूरी बंगलाजी दरबार में इतनी प्रसन्नता छाई जाती थी। और आगे जो गाने वाले सुंदर साथ अपनी अपनी बारी में गाने के लिए आते हैं, इन तीसरे पहर में सबको वाणी सुनने का अवसर मिलता है। श्री जी के दिल में भी वाणी गायन सुनने की बहुत ही चाहना रहती है, क्योंकि धामधनी भी रूहों को रिझाना चाहते हैं ना सुंदर साथ जी, तो धामधनी से अपना अखंड प्रेम मानकर सुंदर साथ जो रिझा रहे हैं ना, क्योंकि धामधनी से अपना अखंड प्रेम मान लिया है कि हमारा अनादिकाल से वो प्रियतम, वो अक्षरातीत के साथ हमारी निस्बत है, संबंध है। तो सब सुंदर साथ ने ये अक्षरातीत के स्वरूप में पहचान कर ली है, तो यहाँ सब रिझा रहे हैं। और आगे अब सुंदर साथ की जो बारी है ना, वो कितनी बारी है? चौदह बारियां है। कितनी बारियां है? चौदह बारियां। तो एक एक बारी गाने के लिए आती जाएगी। चौदह बारियों में कौन कौन प्रमुख लीडर के रूप में, एक बारी में मान लो कि शेख बदल जी है, तो दूसरी बारी में और दू-, दूसरे सुंदर साथ प्रमुख लीडर के रूप में, तो उसी के अंदर और सुंदर साथ जो गाने के लिए आते हैं। और सबके दिल में क्या भाव रहता है कि बस मेरे धाम धनी को वाणी गाकर सुनाओ, और अंदर से मैं रिझा लूं, बस खुश करूं, आनंदित करूं, तो ये सब दिलों में ये भाव रहता है। और ये वाणी भी यहाँ इस संसार की नारायण तक की थोड़ी है, ये तो अद्वैत की वाणी है, ये परम धाम की। तो यहाँ सब आवेश में गाते हैं और Tartam-Vani के ये शब्द भी परब्रह्म के कहे हुए हैं। और चौदह बारियां प्रतिदिन आठ पहर समय समय पर आती है। एक बारी प्रातःकाल और दूसरी बारी प्रातःकाल से के बाद जो दोपहर के बाद का जो समय चलता है छह बजे से फिर, और दोपहर से बाद से बाद से ले लो या आगे का ले लो, तो एक बारी प्रातःकाल और दूसरी बारी दोपहर के बाद। तो ऐसे चौदह बारी में इस समूह को बांटा गया है। तो एक के बाद क्रमशः दूसरी बारी वाले सुंदर साथ आए, दूसरी बारी वाले गाने के लिए गाने के बाद चले गए, फिर तीसरी बारी वाले आए, ऐसे क्रमशः ऐसे चौदह बारी वाले सुंदर साथ गाने के लिए आते हैं। और आगे धामधनी ने बताया कि चितवनी के समय जब शाम के साढ़ा चार बज बज जाते तो साढ़ा चार बजे हम कहाँ से आए थे सुंदर साथ जी? परम धाम से। हम इस खेल में जब उतरे तो शाम के साढ़ा चार बजे आए थे। और मैं लगभग शायद इतने दिनों में कई बार बात कर चुकी हूँ कि जब मूल मिलावे में हमारी अंतिम बैठक मूल मिलावे में रही और राज जी ने अनेक वचनों से समझाया कि रूहे मत जाइए आप, ये खेल झूठा है, अंधेर का है, नश्वर है, तुम मेरे को भूल जाओगी, घर भूल जाओगी, इतना नहीं आप स्वयं अपने खुद को भी, अपनी आत्मा को भी भूल जाओगी। और तब राज जी ने जाके अंतिम शब्द बोले थे कि अरे मैं तुम्हारा स्वामी नहीं हूं, मतलब अलस्तो बेरब कुम, मैं तुम्हारा स्वामी नहीं हूं। तब हम सब रूहों ने क्या बोला था? बल्ले चौकस तुम निश्चित हमारे स्वामी हो, लेकिन खेल तो देखना है, देखना है और देखना है। तो वही आवाज, वही आवाज अभी मूल मिलावे में गूंज रही है। परम धाम में तो एक क्षण, एक साइत भी बीती नहीं है। यहाँ हमने व्रज देख लिया, रास देख लिया और जागनी के तीस, तीसरे दिन में मोहम्मद साहिब की लीला पूर्ण हो गई और आगे चौथे दिन में Satguru धनी देवचंद्र जी की लीला पूर्ण हो गई, पांचवें दिन की लीला पूर्ण हो गई, उसी के बाद 400 साल फिर बाद में चला गया और आज हमारा छठा दिन ये मोमिनों का चल रहा है। तो यहाँ बताया कि परम धाम में तो एक क्षण भी नहीं बीती है। सुंदर साची वो घड़ी को आप याद करो। और राज जी ने खिलवत में एक चौपाई में बताया है कि जब मैं आऊंगा तुमको याद, तब ही बैठोगे जाग।
जैसे जिस क्षण में आप तेह दिल से, पवित्र दिल से, हम बोलते हैं ना तहकीक अरज करत है जो भेजिए पाक दिल, जब हम एक बार अंतस्करण से टीस आह निकालेंगे और बस तनी ये संसार मेरे लिए नश्वर है, ऐसी एक बार आह निकल जाएगी ना पीड़ा के साथ, तभी राज जी ने बोला कि तब तो मैं वहां ही बैठा हूँ। कहाँ? जहाँ तू तो मेरे सामने बैठी हो, तूने मान लिया कि खेल बहुत बड़ा है, क्योंकि तूने ये तन को मान लिया ने कि मैं ज्योत्सना बहन हूँ, ये मेरे पति है, ये मेरे परिवार है, ये सब रिश्ते सगे संबंधी है, तो मैंने कितना बड़ा ये अंधेर का खेल में सत्य मान लिया। बाकी तो राज जी ने ये चरण में बताया कि तुम तो मूल मिलावे में बैठी हो, मेरे सामने चरणों को स्पर्श करती हुई सामने तो बैठी हो, तू कहीं दूरी नहीं हो, वहां क्षण भी नहीं बीती है, तुम खेल को देख रही हो यहाँ से वहां, ये मत करो, तुम खेल को मूल मिलावे से यहाँ देखो कि मैं तो वहां बैठी हूं, तो ये खेल कुछ है ही नहीं। जागृत बुद्धि निज बुद्धि आ गई तो तुम निज बुद्धि से खेल को यहाँ से ऊपर देखो ने, नहीं तुम जागृत निज बुद्धि आ गई, तुम खेल से यहाँ से ऊपर क्यों देख रही हो, वहां से नीचे देखो ने, तो आपको क्या लगेगा कि अरे मूल स्वरूप किशोर किशोरी, निरखी सखी सचिदानंद जोरी, देखत खेल सन मुख सखी सारी, निरखी सिनगार शोभा अति भारी। हम शनिवार की परिक्रमा में बोलते हैं ना, मूल स्वरूप किशोर किशोरी, निरखी सखी सचिदानंद जोरी। हमारा तो मूल स्वरूप परात्मा का राज्य श्यामा जी का तो किशोर किशोरी का है, और वहां से खेल को देखो, क्या बताए, मूल स्वरूप किशोर किशोरी, निरखी सखी सचिदानंद जोरी, भोम तले की निरखी छवि न्यारी। तुम तले की भोम में कहा मूल मिला में प्रथम भोम में बैठे हो, तो वहां से तुम परातम से इस खेल को देखो तो लगेगा कि हमारा तो नूरी तन दिव्य तन परातम वहां ही बैठा है, हम तो यहाँ आए ही नहीं, तो जाने की कहाँ बात ही हुई। तो आपको ऐसा नहीं लगेगा मतलब हम आए ही नहीं तो यहाँ से जाने की, हाँ ये शरीर लेकर बैठे हैं तब सब बंधे हुए हैं बहुत सी चीजों से, ठीक है। तो यहाँ राज जी ने साढ़े चार बजे की जो चितवनी का समय होता है उसी समय भी बारी गाने की वो आते हुए, मैं आगे चितवनी फिर आएगी तब मैं शॉर्ट रूप में आपको कराऊंगी। तो इसी के अतिरिक्त और भी सुंदर साथ परम धाम के बारे में चिंतन जब करते हैं तभी भी बारी वाले गाने के लिए आते हैं। और चितवनी के जब चितवनी डेढ़ घंटे चलती है, साढ़े चार से छह बजे तक, और छह बजे के बाद भी बाद श्री जी हल्का आहार लेते हैं और हल्का आहार लेने के बाद उसी समय आरती से पहले भी एक बार बारी गाने वाली बारी आ जाती है। और सुंदर सा जी उसमें पूरा ये बारी वाला का नाम ही बताया है कि एक एक की क्रमशः जो बारी गाने वाले आते हैं ना, तो उसमें सब सुंदर साथ का नाम है। जब रात्रि के दो पहर, मैंने कल चर्चा में बहुत विस्तार से तीन घंटे जब चर्चा ली तो मैंने बताया था कि रात्रि का जो पहर चलता है चार, तो शाम के छः बजे से लेकर नौ बजे तक, ठीक है, एक पहर, और नौ से बारह बजे तक दूसरा, बारह से तीन बजे तक तीसरा, और तीन से छः बजे तक चौथा। तो यहाँ क्या बताया कि रात्रि के दो पहर, तो छः से नौ और नौ से बारह, तो बारह बजे श्री जी का क्या समय होता है पौढ़ने का। लेकिन हम आगे देखेंगे कि डेढ़ बज जाएंगे, बेर पर अबेर भई, जयंती का इशारा करेंगे और सुंदर साथ करेंगे, बायजू राजी करेंगे, श्री जी उठने का नाम ही नहीं ले रहे। तो यहाँ बताया कि बारह बजे जब श्री जी का पौढ़ने का समय होता है, उसी के समय क्या होता है, तो उसी समय भी गाने वाले सुंदर साथ आ जाते कि मेरे श्री जी पलंग पर, कल हमने बहुत सुंदर सेजिया का वर्णन सुना ने, लाल रंग की कैसी सेजिया बिछाई है। तो उसी समय सुंदर साथ आसपास में घेर कर बैठ जाते और वाणी गायन करते मेरे श्री जी फिर इसको याद करते रंग पर वाली मंदिर को, क्योंकि वहां हम कहाँ पढ़ते थे। एक एक लीला को जोड़ो। सुंदर साथ गा रहे बंगलाजी दरबार में, लीला कहाँ की याद कर रहे हैं, परम धाम की, कि गा रहे फिर यहाँ और याद वहां कर रहे और क्या सोच रहे अंदर विचार करे के हे सुंदर साथ जी, सुंदर साथ को भी बोल रहे कि हे सुंदर साथ जी, तुम अपनी सुरता को अब सब पांचवी भूमि में जहाँ शयन के ठोर है वहां लेके जाओ। ये बंगलाजी दरबार में तो आपका ये शरीर सोएगा, ठीक है। ये भी मूल मिलावा ही कहा, ये भी बंगलाजी दरबार परम धाम के हमारे मूल मिलावा, क्योंकि जागनी ब्रह्मांड का मूल मिलावा घुमर जी है ना, ये बंगलाजी पूरा हमारा ब्रह्म चबूतरा। लेकिन यहाँ जब चितवन कराते हैं तो पांचवी भूमि में ले जाते हैं कि हमारे दो पुड़ा के, त्रिपुड़ा के, चौपुड़ा के और हवेलिया, वहाँ हमारे जो बारह हजार शयन के मंदिर बने हैं और रंग पर वाली मंदिर बने हैं, वहाँ हम श्री जी के पास कैसे अंदर बीच के रंग पर वाली मंदिर में जाते थे और हम वहाँ जब नीरत करके चौथी भूमि से आते थे, राजी हम जब सीढ़ियाँ चढ़ते थे ना, लालदासी के वृत्त में बताया है, बड़ी वृत्त में कि सीढ़ियाँ चढ़ते थे ना, तो राजी पानों का बीड़ा देते थे रूहों को एक एक को, और सीढ़ियाँ चढ़ते जाते थे। और वहाँ जब हम ऊपर पहुंचते थे तो सब अपने अपने मंदिर पधारते थे। राजी बारह हजार स्वरूप रात्रि को धारण करते थे और कैसे प्रेम में, पराकाष्ठा के प्रेम में डूबकर ये क्या सुख देते थे धनी। तो यहाँ बताया कि सुंदर शाह जी उसी समय तुम वहां चलो। कहाँ चलो?
पांचवी भोम में। यहाँ भले ये शरीर यहाँ सुन रहा है, बैठा है, लेकिन आपकी सुरता कहाँ रहनी चाहिए? पांचवी भोम में। तो स, देखो एक बारी शेख बदल की बताया कि शेख बदल की बारी में कौन कौन गाते तो कि शंभू गाते हैं, संतदास, ये सब सुंदर साथ साथ में। तो ये तो सिर्फ पढ़ने का ही है। फिर दूसरी बारी किसकी है? मनाबाई की, उसमें रत्नी रत्नी, असाई, भागो, धनबाई, ये सब गाती है। तीसरी बारी में प्रमुख रूप में दयाली रहती है। देखो एक एक में प्रमुख, उसमें शेख बदल थे, ठीक, दूसरी बारी में मना है, तीसरी बारी में दयाली है, तो उसी में भी दमोती, खिमोती, ये सब सुंदर साथ गाने में सहयोगी बनते हैं। और सबके अंदर मैं कल भी बोला था कि ऐसा नहीं कि हम रिझा रहे, राजी उससे करोड़ों गुना हमको रिझा रहे, क्योंकि अनंत प्रेम गंजान गंज इसका तो राजी के दिल में है ना भाई, ये तो हम नहीं पहचान पाए ना। वहां राजी गिलम बने थे, राजी सीढ़िया बने थे, राजी एक एक नंग या जड़ावकारी चित्रकारी या परम धाम की चाहे चहबच्चा हो, जल हो, नहरे हो, चाहे परमधाम की हकीकत की पच्चीस पक्षी संपूर्ण शोभा हमारे राज्य ने अपना दिल तो बिछाया था। ये पहचान वहां तो नहीं हुई ने। हम गिलम पर चलते थे, कैसे खेल कूद करते करते कितनी मस्ती में हम लीला करते थे, थोड़ी पता था कि गिलम भी राज्य है। यही पहचान यहाँ करवाई ना, यही पहचान राज्य ने यहाँ करवाई है। और चौथी बारी में कौन है? लच्छो बहन, और उसी के साथ असाई, मना, ये सब सुंदर साथ गाने में साथ रहते हैं। और पांचवी बारी में जहुरा, गौरी, पेमबाई, खेमबाई, ये सब। लेकिन गुलो देखो, जो जो राज्य ने लालदासी के धाम दिल में बैठकर भाई एक एक बात को इतना नोट किया है, बारीक से बारीक बात को भी, कि कौन कब आते थे और कितनी देर रहते थे और कैसे सेवा, क्योंकि राज्य तो तन की मन की दिल की सब जाने, और लालदासी के धाम दिल में बैठकर लिखाने वाले कौन है? राज्य तो, तो राज्य को तो सब पता रहता था। मान लो मैं वहां अष्टपोर में हूँ, मैंने लीला छुपा ली अपनी, मैं परिवार लेके धामी में बैठ गई, मतलब मोहल्ला है वहां अपना परिवार बसा लिया था ना हमने, ठीक है, तभी भी हम तो थे, कोई दूसरी थोड़ी थे। हमने क्या किया, चुपके से मतलब निकल गए कि चलो ये श्री जी का तो रात को डेढ़ बजे तक चलता रहेगा, भाई नींद आ रही है, दस बज गए, ग्यारह बज गए, तो हम चले जाते हो गए। लेकिन राज जी तो तन की मन की सब जानते थे कि देखो ये सुंदर साथ चले गए हैं, उसको मेरी अभी पहचान हुई नहीं है, तो राज जी तो कुछ करेंगे ही करेंगे, क्योंकि उसको तो सबको लेकर चलना है, हमारी जैसी दो रह जाएगी तो थोड़ी चल पाएंगे। तो फिर क्या करी उस ये इसमें बता कि नहीं, गुलो ऐसी थी सुंदर साथ कि वो नियमित निष्ठाबंध एक ही आसन पे, मतलब ऐसी निष्ठाबंध नियमित आती थी कि एक दिन दस साल तक हमारी जो लीला चली ना, ग्यारह साल तक, सत्रह सौ चालीस से इक्यावन तक, फिर बाद में चलती रही, लेकिन श्री जी की हाजिर में सानिध्य में चली। तो बोले कि गुलो नियमित आती थी, और आगे सबकी बारी में ना चंद्रावली देखो, पंजाब की जो थी वो भजन, भले वाणी के गायन भी करती होगी लेकिन भजन, पर भजन भी इतने प्रेम में डुबोने वाले थे। और चंद्रावली कैसी थी कि चौदह बारियों में रहती थी, वो अपनी बारी में नहीं, अपनी बारी में तो मुख्य थी, लेकिन चौदह बारियों में वो प्रमुख रहती थी। प्रमुख मतलब चौदह बारियों में वो गाने में चौदह चौदह बारियों में आती थी, ऐसा नहीं। तो देखो सोने का तो टाइम ही नहीं रहा। आप सुनिए नहीं एक एक वचन क्या समझा रहे कि चौदह बारियों में हर एक सेवा में हाजिर रहे तो सुनने का, ओ क्या सॉरी, आराम करने का, खाने पीने का और कहाँ टाइम ही रहा। चौदह बारियों में श्री जी के सन्मुख ही रहती है। ऐसे सुंदर साथ है लालदासी की तरह, केशवदासी की तरह, शेख बदल, ये सब तो क्षण क्षण पल पल। और छत्रसाल जी ने तो ओळखाण करने के बाद तो वो भी ऐसे ही यहाँ। और आगे सातवीं बारी में कौन है? करमेती बाई, उसके साथ हरखो बाई, गौर बाई, लालो, रतो, लड़ेती, ये सब, और लच्छो, ललिता, सुबा, संता, द्रौपदी। और आठवीं बारी में हर कुंवर प्रमुख है, लेकिन उसके साथ पाखड़ी, सुजा, काशी, ये सब वाणी का मधुर गायन करते। और कैसे करते, ऐसा थोड़ी फॉर्मेलिटी वाला, दिल में अनंत प्रेम भरकर, दिल में अनंत प्रेम भरकर कि मेरे राज्य में कैसी पीड़ा वाली, दर्द वाली वाणी निकालूं, कैसे गंभीर स्वरों में गाऊं तो मेरे धनी खुश हो जाए। और आगे दसवीं बारी में भागीरथी की है, लेकिन उसमें मोहन दे प्रमुख रूप में रहते थे, लड़ेती, लच्छो, ये सब साथ पुरते थे। संतावाली, लालबाई बारी में बहुत प्रेम पूर्वक वाणी गाते थे। और ग्यारहवीं बारी भानीबाई की है, लेकिन उसमें सा, उसके साथ भी हिमोती, गोमा, ये सब, रामबाई, ये सब गाने में सहयोग देती है। और आगे खड़गो, खिमोती धामधनी की वाणी गाने में इतना प्रेम पूर्वक गाती थी ने, तो जब खिमोती और खड़गो आती थी ने, तो राजी क्या बोलते थे बंगला जी दरबार में, अरे ये दोनों बहनें आई, देखो जगह ही नहीं है, बंगला जी ऐसे खींचो खींच भरा हुआ है पूरा, ऐसे तो ऐसा करो उन दोनों की जगह बना दो, थोड़ा इधर उधर हटके दोनों की जगह बना दो। राजी कैसे उसकी मतलब नजर धामधनी की एक एक सुंदर साथ पे रहती थी। हम ये मानते थे पांच हजार की जमात है, धामधनी सामने बैठे इतने सुंदर साथ पे रहती होगी। फिर हम तो पीछे से बैठते थे, आ, आते से आते थे भी देर से और चले जाते थे पहले। तो हम, हम, हम ये मानते थे कि नहीं राजी की नजर हमारे पर थोड़ी पड़ी है, लेकिन राजी की नजर सब पे है।
या अगर बारहवीं बारी खेम बाई की है और उसी के साथ भी साहो, हंसो, जादी ये सब साथ में रहते हैं। तेरहवीं बारी गुलो की है, जो अभी आगे बताया ना, गुलो की है, जिसमें जान बाई, मानवंती बाई ये सब धामधनी को कितना सुख देती है गा के। और आगे दोपहर की बारी में शिवराम भाई जी भी गाते हैं। ये कौन है शिवराम भाई? हमने कल चर्चा में लिया था। श्री जी जब शौचालय में जाते थे ना देह क्रिया के लिए, वहां लोटा जल के भर के वहां रखते थे वो शिवराम भाई। देखो दोपहर को फ्री होते रहेंगे, मतलब वो फ्री टाइम में कहाँ आ जाते? श्री जी के पास। और संध्या समय में गाने में भी वो सम्मिलित होते थे, सहयोग देते थे। और आगे शिवराम भाई के साथ सदानंद जी भी रहते थे, अमृत कुंडली भी, बख्तावर, ये सब साथ में रहते थे। वैसे चौदह बारी वनमाली, चौदहवीं बारी वनमाली दास की है। इसी बारी के सुंदर साथ भी दोपहर संध्या समय गाया करते थे। और इसी प्रकार ये चौदह बारियों का हमने नाम सुना। इसी प्रकार आठों पहर चौसठ घड़ी धाम धनी की वाणी, बस परम धाम की वाणी गाया करते थे। और क्यों गाते थे? वो कोई जीव सृष्टि के जीव थोड़ी थे, परम धाम के ब्रह्म मुनि थे। ये परमहंस थे, जिसकी महिमा, जिसकी गाथा, जिसकी प्रशंसा संसार के कई धर्म शास्त्रों में लिखी गई है। माहेश्वतंत्र, पुराण संहिता, बुद्ध गीता, बुद्ध स्तोत्र, हरिवंश पुराण, भविष्योत्तर पुराण, सदाशिव संहिता, वैसे कते परंपरा में कुरान के अंदर वैसे बहुत से जगह ये ब्रह्म सृष्टियों की महिमा गाई गई है। फिर आगे बताया कि बंगलाजी दरबार में ऐसे तो बहुत से लोग पांच हजार की जमाती ने बैठे थे, कोई आते थे कोई जाते थे। श्री जी की तो चर्चा चलती थी, क्या करते थे? कोई आते थे, ऐसा नहीं, क्यों नहीं? क्योंकि जीव सृष्टि के जीव थे, कोई अपना बुरा नहीं मानते, लेकिन बेचारे क्या करे, उसी के कानों में ये सुनने की सामर्थ्य ही नहीं थी, क्योंकि परमधाम की अखंड की वाणी है। शेरनी का दूध कहाँ रहता? सोने के पात्र में ही रहता ने। शेरनी का दूध सोने के पात्र में ही टिक सकता है। तो यहाँ जीव सृष्टि के जीव बेचारा क्या करे, क्योंकि उसके अंदर कोई परम धाम का अंकुर नहीं था। धामधनी एक वाणी में बताते ना कि सौ साल रहो साथ में, सौ साल रहो साथ में, धनी अनुभव सो बेर, मूल अंकुर दया बिना कर में डाले अंधेर।
मूल अंकुर नहीं होता ना परम धाम का, तो कर में डाले अंधेर मतलब बार बार फिर जन्मना फिर मरना। कर में डाले अंधेर मतलब चौरासी लाख योनि की ओर फिर चले जाते। और आगे भी बताया कि कृपा माफक करनी, करनी माफक कृपा। संसार के जीवों का क्या है, जितनी करनी करेंगे नहीं उसी माफक परमात्मा कृपा करेंगे। हमारा क्या है, हमारे पर कृपा बरस रही है ना, उसी के अनुसार हम कर्म कर रहे हैं। पहले कृपा है, बाद में हम कर्म कर रहे हैं, ठीक है। संसार के जीव जितना कर्म करेंगे उसी के अनुसार ही पुण्य प्राप्त होगा, फल प्राप्त होगा। और बताया कि दोनों माफक अंकुर के, ये दोनों भी किस किस पर आधार रखते, अंकुर पर। जो परम धाम का अंकुर नहीं है, बताया कि सौ साल रहो तो भी कोई वो नहीं होगा। तो यहाँ आगे धामधनी ने बताया कि ये ब्रह्मवाणी ब्रह्म मुनियों के भाग्य में है। ये ब्रह्मवाणी ब्रह्म मुनियों के भाग्य में है, जो वही ये वचन को सुन सकते हैं। और ये वाणी पच्चीस पक्षों में घुमाने वाली है। धाम तलाव कुंज वन सोहे, मानिक नेहरे वन की जोहे, पश्चिम चौगान बड़ो वन कहिए, पुखराजी जमुना जी लइए, आठों सागर आठ जिमी के, ये पच्चीस पक्षी धाम धनी के। नूर नीर क्षीर दधि सागर, द्रुत मधु एक ठोर, रस सर्व रस सागर, बिना मोमी न पावे। बताया ना कि मोमी नहीं सुन पाएगी बिना मोमी, इसलिए तो मैंने पिछली चौपाई बोली। ये चरण छेला बोला कि नजर लाहूत में मोमिन, ये मोमिन की नजर वहां पहुंचेगी, बिना मोमिन न पावे को। एक एक चरण कितनी बारीकाई में, कितनी गहराई में ले जा रहे हैं। और आगे भी बताया कि इन ब्रह्म सृष्टियों की हमारी इच्छा, ब्रज में हम गए, बाद में रास में गए, फिर हम मूलतन में जगे, फिर वहां जाके क्या बोला, धनी हमारे मनोरथ पूर्ण नहीं हुए। बताया ना, कछु इनविध की ओर रास, प्रकाश हिंदुस्तानी ग्रंथ की प्रथम नंबर की चौपाई, कछु इनविध की ओर रास, खेल के फिरे घर, उमेद ना हुआ पूर्ण तो धाक मन में रही। धनिया तीसरा ब्रह्मांड हमारे लिए रचा। यहाँ क्या बताया कि हमारा मनोरथ पूर्ण करने के लिए धामधनी ने तीसरा जागनी का ब्रह्मांड बनाया। और ऐसा नहीं सुंदर साथ जी, हमारे लिए मोहम्मद साहेब संदेशवा, क्योंकि मूल मिलाव में हमने जब राज्य के साथ इश्क रबद किए अंतिम बैठक में, तब राज्य ने बोला था खिलवत के ग्यारह नंबर के प्रकरण को आज पढ़ लेना, उसमें बहुत से लंबे चौड़ा इतना बताया है विस्तार से। आ, मैं आ, शायद इश्क रबद के समय प्रारंभिक चर्चा में बता दिया है मैंने विस्तार से, ठीक है, विस्तृत चर्चा कर ली है। तभी बताया कि हे सुंदर साथ जी, मैं धर्मशास्त्रों लिखूंगा, उसमें साक्षी आपकी लिखाऊंगा।
आप सुनोगी पढ़ोगी लेकिन मानोगी नहीं। रूहल्ला औसी कैसी दो सुकन सुन सुन तुम रो रोगी लेकिन होश में ना आवे कोई, कोई नहीं आओ। ऐसा ही तो बताया सुंदर साथ जी। तब तुम कहोगी कि हम बा-, बाप रब दादो का जे हम पुत्ता है ना वही तो हमारा है, पानी पत्थर अग्नि देवी देवता, तुम कौन, तुम मानोगे नहीं मेरा वचन। तो यही धामधनी फिर हमको याद दिला रहे कि सुंदर साथ जी मैंने सबको तुम्हारे लिए भेजा है, एक एक को। और मेरी श्यामा जी आई रो रो के खींच डांट कर कैसे वचन कहे, तुम फिर ऐसे ही सो गए। फिर मैं आया, 400 साल हो गई, अभी भी धनी हमारे इंतजार में कुंवर जी दरबार में झूले पर नूरी स्वरूप से विराजमान है कि सुंदर साजी पिछला बाकी घड़ी रहिया दिन चार, मोमिन धाम वतन चलने की, ये है मोमिनों की तरफ की अर्जी, लेकिन आज उल्टी हो रही है। आज राज जी बोले कि सुंदर शाह जी वही 4:30 बजे चलो तुम करते हम, मतलब तभी किया है ना 400 साल पूर्व। ये मोमिनों ने बोला कि हमारे लिए खेत खेल बहुत दुखदायक है, अभी धनी ले चलो, लेकिन आज वर्तमान में हमारे लिए थोड़ी खेल ये दुखदाई, हमको तो यहाँ आनंद आ रहा है। हम उल्टी गंगा बहा रहे कैसे कि वहां से धनी बोल रहे घूमर जी से कि चलो सुंदर शाह जी वही 4:30 का समय है। महामती काहे मलपतिया, महामती काहे मलपतिया, आवो निज वतन, आवो निज वतन, विलास करो विध विध के, जागो अपने तन, सखी रे धाम जई ये मेरे मीठे बोले साथ जी, मेरे मीठे बोले। उसके आगे की चौपाई, उठ के नाहिए जमुना जी, उठ के नाहिए जमुना जी, कीजे सकल सिनगार, साथ संबंधी मिल के खेलिए संग भर थार, सखी रे धाम जइए मेरे मीठे बोले साथ जी। सुंदर साथ जी, इस नश्वर जगत में धाम धनी ने अपने दिल का ये गुह्य मार्फती भेद खोल दिए। इतना नहीं, सब धर्म शास्त्रों में जो बोले थे कि हुक्म Veda कतेब में लाखों लिखे निशान, तो ऐसे हजारों धर्म ग्रंथों में हमारी साक्षियां हम पढ़ भी रहे कि हमारी साक्षियां है, लेकिन चलने के लिए कौन तैयार है?
दर्द है अंदर, पीड़ा है, लगे भी है, लेकिन पूर्ण रूप से जैसे हमारे 400 साल पहले सुंदर साथ ने चल के दिखाया, एणे पगले आपन चालिए। तो यही धामधनी ने बताया यहाँ। और धामधनी आगड़ बता रहे कि अखंड से जो पांचों शक्तियां आई ने, कौन कौन सी? श्री जी का जोश, असराफिल की जागृत बुद्धि, श्यामा जी की आत्मा, राज जी का आवेश और जबराइल का जोश, ठीक है, हाँ, असराफिल की बुद्धि और श्यामा जी की आत्मा, अक्षर की आत्मा और राज्य का आवेश, ये पांचों शक्तियां मैंने तुम्हारे लिए ये महामती के धाम दिल में। और यही देखो, और आगे बताया कि असराफिल ने दो सुर फूके, पहले सुर एक सुरे उड़ाई के दिए, तो पहले ये वाणी रूपी तारतम ज्ञान रूपी सुर फूके, ज्ञान रूपी, और दूसरे सुर में क्या करेंगे? या धामधनी ने बताया कि करना ही फूकन को देखत ये राह हुक्म, पीठ कुबड़ी करके बीच सांस ना लेवे दम। असराफिल फरिश्ता ये तुरी नरसिंघा में सुर फूकने के लिए बस अपनी पीठ टेढ़ी करके बैठा है कि बस राजी अब अब जल्दी से आदेश कर दे और मैं दूसरा सुर फूंक दूं। पहला तो फूक दिया, ये तारतम ज्ञान जब उतरा ने तब पहला सुर फूका, असराफिल की बुद्धि आई, फिर निज बुद्धि भी आ गई 1735 के बाद, और दूसरा फूकने के लिए बस राज जी के आदेश की, लेकिन नेक रखी रात खींच के, सो भी वास्ते तुम हमारे लिए रात को खींच के रखा है। और यहाँ आगे बताया कि दूसरे तेरही में कायम किए, जब दूसरा सुर फूकेंगे तब सब अपने अपने करने के हिसाब से आठों प्रकार की बिस्त में, मैंने एक दिन चर्चा में विस्तार से समझा दिया, आठों प्रकार की बिस्त बहुत विस्तार से समझाया है। तो आठों प्रकार की बिस्त में अपनी करनी के हिसाब से सब अखंड हो जाएंगे। और ये पांचों शक्तियां फिर राजी बार बार देखो बता रहे हैं, क्योंकि ब्रह्म सृष्टि के लिए ये सब कुछ धामधनी कर रहे। और इतना नहीं, इन ब्रह्म सृष्टियों को साक्षी देने के लिए उपनिषद की अद्वैत पर ब्रह्म का वर्णन, उपनिषद भी ये ब्रह्म सृष्टि की साक्षी दे रहा है और एक पर ब्रह्म की वाणी को ये जाहिर कर रहे हैं। और आगे क्यामत की लेकर कतेक ग्रंथों को लेकर भी धामधनी ने अनेक बातों से ये साक्षी के माध्यम से समझाया हमको। और राह जो इस्लाम की पावे सब खलक, मेर बड़ी जो उतरी सो भेजी इन वास्ते हक। ये प्रियतम अक्षरातीत की सबसे बड़ी हमारे ऊपर इतनी बड़ी मेहर के क्या कहूँ, ये मेहर ठाडी रहे तो मेहरे मापी जाए ने। क्या बताया? ये मेहर ठाडी रहे, मेहर खड़ी रहे तो तो मेहरे मापी जाए, मेहरे पल में बढ़े कोट गुनी, सो क्यों मेहर मेहरे मपाई। धामधनी बता रहे कि हे ब्रह्मात्माओं, तुम्हारे कारण मैंने इतना बड़ा संसार बनाया, इतने कई अनंत ब्रह्मांड बनाए, तुम्हारे लिए इतने प्रकृति के कई सौंदर्य बनाए। और ये नहीं, ये तो ठीक चलो जाहिरी चीज बन गई सपना की, मैं तुम्हारे लिए इस ब्रह्मांड में मैं खुद आया। पांच बेर पियो हम वास्ते ये सागर में डारिया, आप पांच बेर हमारे लिए धनी आए, ये वाणी उतारी। और अभी भी कुंवर जी हमको लेने के लिए तो बैठे हैं। ऐसे कोई आशिक होते इस ब्रह्मांड में? ऐसे प्रेमी है कोई इस ब्रह्मांड में? हमारे धनी से बड़े, धनी से बड़े कोई प्रेमी है? तो ये अक्षरातीत आए सुंदर साथ जी। और इतना नहीं, ये सुख शीतल करो संसार, हम एक को लेने के लिए नहीं, पूरे संसार को अखंड मुक्ति देने के लिए ये Nijanand, निज के अपने खुद का आनंद बताने के लिए धनी आए हैं। सबको लेकर चलेंगे। इंद्रावती के मैं अंगे संगे, इंद्रावती मेरू अंग, इंद्रावती कोई जो अंग सौंपे इंद्रावती को, ताए प्रेमे खिलाऊ रंग, सुख देऊ सुख लेऊ सुख में जगाऊ साथ, इंद्रावती को उपमा मैं, मैं दई मेरे हाथ। देखो तो धाम धनी क्या शोभा देने के लिए इस संसार को, केवड़ी कितनी बड़ी गिफ्ट देंगे इस संसार को। महामत कहे साथ जी सुनो जिकर सुभान, ये सिफत ईमान की लाल जिनको भई पहचान। महामती जी क्या कहते हैं कि सुंदर साथ जी, श्री राज जी की लीला का वर्णन आप सुनिए आगे, क्या जिक्र हो रहा है, क्या प्रशंसा हो रही है। जिन ब्रह्म सृष्टियों को प्रियतम अक्षरातीत की पहचान हो गई है ना, और उनका आचरण और उनकी अटूट विश्वास ईमान की महिमा को धामधनी इस बीतक के माध्यम से उजागर कर रहे, जाहिर कर रहे। और आगे चौथा पहर, अब कहू पहर चौथे की बीतक जो सयन, सो दिल में दिल के कानों सुनियो कर तो रोशन। हे सुंदर साजी, अब मैं चौथे पहर, चौथे पहर कहां से शुरू होता है? ये छह से नहीं, तीन से, हाँ तीन से छह। यहां बताया कि हे सुंदर साथ जी, मैं आपको चौथे पहर की अर्थात तीन से छह बजे तक की लीला का वर्णन कर रहा हूं। और वो लीला में जिन जिन सुंदर साथ ने अक्षरातीत को प्राणेश्वर के स्वरूप में पहचान करके रिझाया है, ये बात को आप दिल के कानों से सुनिए। देखो बार बार दिल के कानों, दिल के नेत्र, क्योंकि ये बात ही इतनी गरिमामयी है। आगे बताया कि इत एक पहर पियू पोढ़त आए सेवन को सब साथ, जल लोटा भर लियावे छबीलदास अपने हाथ। धामधनी जब बारह से तीन बजे तक सैया पर पोढ़ते, उसके बाद मैंने अभी बताया कि तब पोढ़े नहीं है, जो हमने बारी वाले सुंदर साथ आए सब गा रहे परम धाम की वाणी, तो कहाँ श्री जी पोढ़े हैं? पोढ़े नहीं है। ये तो धामधनी ने बताया ये वर्णन के माध्यम से। तब भी धामधनी शयन करते करते ऐसे बस आंख बंद करके वाणी सुनते थे और एक एक मोमिन को दिल से लाड करते थे, अनंत प्यार पहुंचाते से पहुंचाते थे। किसको? जो सुंदर साथ सामने सेवा कर रहे थे ना, और उसी की ओर अपनी दृष्टि खोल के कैसे प्रेम भरी नजर से, तिरछे नेत्र से देखते होगे, कितना प्रेम पिलाते होगे धामधनी। और यहाँ बताया कि बारह से तीन बजे तक शैया पर पड़ते तत्पश्चात जो सेवा करने वाले सुंदर साथ है वो उससे पहले आ जाते हैं। और उसी समय छबीलदासी की क्या सेवा थी? जल पिलाने की। छबीलदास कौन है? जमुनाबाई के पुत्र। बताया था ना कल मैंने, अपनी वारसी जमुनाबाई ने किसको दी है? छबीलदासी को। तो ये पहले जल का लोटा भरकर वहां खड़े हो जाते कि मेरे धाम धनी की सेवा है, मैं बाद में जाऊं तो मेरी सेवा ही कलंकित हो जाएगी, तो पहले ही खड़े हो जाते हैं। और Prannath जी जब उठते हैं ना तो पहले पिकदानी में कुल्ला करते हैं। मैं कल बताया था ना, जो टोटी वाला एक बर्तन होता तो पिकदानी में कुल्ला करते हैं। और शंकरदास जी पिकदानी को लेकर वहीं हाजिर रहते हैं, उसके साथ संतदास जी भी शामिल रहते हैं। उसे समय मानिक बाई है ना, उसको भी पता चलता चलो मेरी भी सेवा अभी लग जाएगी, तो वो तेज गति से एकदम जल्दी से वो दौड़ कर आते हैं और वहां उपस्थित हो जाते हैं। वो भी सुंदर साथ के अंदर शामिल हो जाते कि चलो मैं भी कोई कोई सेवा में मैं भी साथ में रहूं। और जब श्री जी सेवा की स्वीकृति हाँ बोलते कि हाँ सुंदर साथ जी आप अपनी अपनी सेवा शुरू कर दीजिए, उसी समय शंकर जी मोरछल लेकर प्रेम पूर्वक ढुलाने की ऊपर सेवा करते। कौन? शंकर जी। कल हमने देखा था शंकर हजूरी की और भी सेवा है, चरणामृत ये तो कर रहे, लेकिन चरणामृत बांटने की सेवा भी शंकर हजूरी की है। और केशवदास जी देखो अकेले शंकर हजूरी नहीं, केशवदास जी भी वहां साथ में उपस्थित रहते, वो भी मूर्छल मोरछल वो कैसा है, सोने के मुठ से मढ़ा हुआ है, वो पकड़ के वो भी साथ में मोरछल ढुलाते हैं। और वल्लभ दास, गंगा दास भी साथ में सेवा में रहते हैं और बिहारी दास भी Prannath जी की सेवा में उपस्थित रहते हैं। सुंदर साथ यहाँ सब सुंदर साथ का नाम दिखाया है, कौन कौन सुंदर साथ किस किस सेवा में रहते और धामधनी की सब पर नजर बनी रहती है। लालदासी मकरंदासी भी राज्य की सेवा में उपस्थित रहते हो। किस लिए कि राज्य को अब उठे ने, अभी कुल्ला किया, ठीक है, पानी पिया, तो बाद क्या सेवा आती है तो कि कुर्ता नीमा ऊपर का जामा ये पहनाने की सेवा लालदासी और मकरंदासी अपने दोनों हाथों से वो सेवा के सेवा में शामिल हो जाते हैं और कस भी बांधते हैं। हमने कल भी देखा था लालदासी कस बांधते थे और कई बार लालदासी की अनुपस्थिति में लालबाई भी कस बांधती थी। और जब कुर्ता पहन लेते ना, बाद में नंदराम जी धामधनी के सिर पर कपड़ा रखकर बांध देते हैं, क्योंकि सर्दी की ऋतु चल रही है ना सुंदर साथ जी, सर्दी की ऋतु चल रही है तो मुकुंदासी भी इस समय आ जाते हैं और ऊपर गोश पेच भी लगा देते हैं। और नंदराम जी क्या करते बाद में सोने के तारों से जड़ी हुई सफेद चादर लेके आते हैं और श्री जी को ओढ़ाते हैं और उसी के साथ रामचंद्र भी शामिल रहते हैं। और श्री जी के कमर में पटुका, अभी आएगा वर्णन, अभी मैं लूंगी वो फिर वर्णन, अभी नाम है तो उसमें कोई वर्णन है नहीं, तो अभी मैं जोड़ती जाती हूँ क्योंकि सुंदर साथ को पता चले कि कल भी दीदी ने ये बताया था। तो एक एक बात दो बार सुंदर साथ जी मैं इसलिए दोहरा रही हूँ कि आपके दिल में इन सुंदर साथ की सेवा अखंड हो जाए। समझ में आया? ये सुंदर साथ कोई सामान्य सुंदर साथ नहीं है, ये परम धाम के अमीरुल इतना नहीं, खासल खास परमहंस। ये हमारे सुंदर साथ ने जो पल पल धामधनी को रिझाने की सेवा की, तो ये नाम सुनने से भी हमारा दिल पवित्र हो जाएगा, वो सब सेवा हमारे दिल में अखंड हो जाएगी। तो श्री जी की कमर में पटुका बांधते हैं और किनार पर भी तारों से बने हुए बेल बूटे इतने झलकार करते हैं। श्री जी किस रंग का पटुका बांधते? नीलो न पीलो, बीच के आएगा वर्णन आगे। तो यहाँ फिर कुर्ती के ऊपर अंगोछा भी हमारे सुंदर साथ ओढ़ाते हैं। और बिहारी दास देखो, बिहारी दास श्री जी के गादी के लिए एक मखमली तकिए लेकर आते हैं और ये सेवा में इतना चतुर है, वो होशियार है, निपुण है कि बिहारी दास के साथ एक बिहारी फरास भी। देखो ये बेचारे नीची जाति के सुंदर साथ है, लेकिन वहां कोई भेदभाव नहीं है।
एक बिहारी दास ने एक बिहारी फरास, ये आगे आएगा फिर। तो यहाँ कोई भेदभाव नहीं है कि दलित जाति का है, ये नीचे हरिजन के या नीची जाति का है। वहां सब समान वाहिदत के भाव में कि हम सब परमधाम की वाहिदत में रहने वाली, एक दिल्ली में रहने वाली सब आत्माएं है, धामधनी की अंगना है। और इनके साथ सब सुंदर साथ के नाम बताए, कौन कौन है। सुकाली भी सेवा में रहती है, मेघा रहती है, वनमाली दास रहते हैं, ये सब का नाम है। धनजी भाई रहते हैं और वनमाली दास रहते हैं, और सब वाणी गायन भी करते हैं, सब वहाँ वाणी गायन उत्साहपूर्वक करते हैं और तखत कुर्सी और सेज की भी सेवा किया करते हैं। और उसके आगे धामधनी की सेज पर से उठकर धामधनी कोई कोई बार सेज पर से उठकर बास में घनश्याम भाई, पता है कल हमने बताया था कि घनश्याम भाई ये सेवा करते थे, फिर हरिवंश भाई भी ये सेवा करते थे, तो सबका नाम हमने कल सुन लिया है। तो कई बार श्री जी घनश्याम भाई के घर भी चले जाते हैं, इच्छा होती ना सुंदर साथ के घर पे जाने की, तो वहां भी चले जाते। श्री जी के आगे पावड़े बिछाने की सेवा घनश्याम भाई के घर पे जाने के समय कौन करते? लाल भाई। और कल हमने सुना था कि लाल बाई कैसे श्री जी को रास्ते में रास्ता रोक के कैसे हंसाती थी, ये कल हमने सुना था ना, राज्य के साथ कैसी मजाक हंसी वाली बात भी करती थी। और आज यहाँ पावड़ा भी बिछा रही है, और एक पावड़ा कृष्णी बाई और मानिक बाई फुम, फुमन फुमक लगाने की चंद्रबा के जगह वो सेवा करती है। घनश्याम भाई के घर देह क्रिया के लिए श्री जी गए हैं, वहां चंद्रबा बांधने की सेवा गंगादास और शोभादास। ये शोभादास कौन है सुंदर साथ जी? कल श्री जी जब जीना कर रहे थे, मैंने कल गाया था ना, अनिहारे जीलन र, ये गाया था ना, उसी समय शोभादास जो श्री जी का जल बह रहा है ना नहाने का, उसी में शोभादास लोट पोट होते थे। वो शोभादास है, वही तो आज हम भी बंगला जी दरबार में, घुमट जी दरबार में, Satguru मंदिर में, बाजूरा जी मंदिर में जब जीर्णा होते ना, कई बार चौदस का, कई बार आठम का, तो घुमट जी में भी पीछे दरवाजे सब वहां लोटपोट होते हैं ना, सब अपने पर जल का छिड़काव करते हैं, कोई लोटपोट होते हैं सब जगह। तो ऐसे वहां भी शोभादास लोटपोट होते थे। और कितना प्रेम समर्पण है। और आगे जब श्री जी वहां से निकलते तो एक हाथ कौन पकड़ते हैं? लच्छीदास। लच्छीदास कौन है?
जिसने क्या अंदर विचार किया था? हाँ, सोने का मंदिर बनाने का विचार किया था ने श्री जी ने बनने, क्योंकि उसके पास एक पारसमणि रहती थी, तो लोहे को सोना बनाए और वह ईंटों भी, ईंटें भी बनने लगी थी। श्री जी को पता चला। फिर पारसमणि का जो कुंड है ना, जब हम चोपड़ा हवेली जाए तब बीच में कुंड पड़ता, वहां ले गए और वहां फेंक दिया था और अनेक पारसमणि अंदर दिखाया था। सुंदर साथ जी, मैं इसलिए इतना विस्तार से बताती हूँ कि आप जब आज कोई आज इतने सुंदर साथ सुन रहे और कल ये अभी तक सुंदर साथ जी वीडियो के माध्यम से सुनेंगे, तो आप पन्ना जी जाए तब एक एक चीज को आप नोट करें, देखिए पूरे दिल के भावों से। इन सुंदर साथ ने तो लीला करके प्रैक्टिकल चल के दिखाया, तुम वहां जाओ तो इतनी शोभा को तो देखिए। इसलिए मैं एक एक चीज का वर्णन पन्ना जी का क्या है कि ये लच्छीदास का कड़ा, फिर श्री जी ने सोचा कि तुम्हारी याद ये ब्रह्मांड रहेगा, ये घूमर जी रहेगा, तब तक याद बनी रहेगी। तो घूमर जी के पीछे के दरवाजे लच्छीदास का कड़ा लगाया। ये लच्छीदास आते हैं और श्री जी का हाथ पकड़ते हैं और वहां से वापस लौटते समय कौन पकड़ते हैं? तो बताया कि लालदास जी श्री जी का हाथ पकड़कर गादी तक पहुंचाते हैं। और श्री जी कैसे चालते? लटक मटक चाल से चालते हैं। देखो उम्र सत्तर साल की होने वाली है, क्योंकि चौहत्तर साल में तो फिर वो छिहत्तर साल में तो वो धाम अंतर्ध्यान अंतर्ध्यान लीला हुई ना तब, तो आज सत्तर से ऊपर की भी होगी। ये लीला तो पूरी अष्टपौर की बताई है सुंदर साथ जी। तो यहाँ लटक मटक चाल से श्री जी कैसी मनोहर प्रेम भरी चाल से चलते चलते आते हैं और गादी पर विराजमान होते हैं। हम परम धाम की लीला को याद करें, जब हम पूरे चालीस जुत था वहां परम धाम में, ठीक है, एक एक जुत में तीन सौ तीन सौ सखिया थी। और वहां जब हम जुथ में जाते थे, ये यहाँ की गिनती के अनुसार परम धाम में ऐसा कुछ नहीं, तो वहां जब हम जाते थे सुखपाल में बैठकर, तख्तरवा में बैठकर, कई बार पशु पक्षियों पर सवार होकर, ठीक है, प्राणी पर सवार होकर, तब जब जाते थे ना सुंदर साथ जी, फिर वहां जब लीला होती थी, मान लो पश्चिम की चौगान हो, फूल बाग हो, नूर बाग हो, चौबीस के महल हो, माणिक पहाड़ में लीला होती थी, तो वहां राजी हमारे साथ, वहां का तो नूरी धामधनी का स्वरूप है, किशोर वही का, तो वहां हमारे धनी कैसे हमारे साथ सखिया की अंगुली पकड़कर, कई बार सखियों के साथ बातचीत, Prem भरी बातें करते करते चलते होगे। तो ये लीला की एहसास, ये लीला का अनुभव धामधनी यहाँ करवा रहे कि सुंदर शाह जी तुम परम धाम की लीला में डूबो ने, वहां की लीला याद करो ने, कैसे धामधनी हमारे साथ चलते थे और आपके साथ प्रेम भरी बातें कर, चाहे वन की नहर हो, जवेरों की नहर हो, फूलबाग नूरबाग हो, तो यहाँ धामधनी ने ये शोभा दिखाई। श्री जी के दोनों ओर तकिए भी रखे जाते हैं और पावड़े ऊपर चलते चलते धामधनी सीढ़ियों से होते हुए बंगला जी में आकर अपनी कुर्सी पर विराजमान हो जाते हैं। श्री जी के अभी जब श्री जी कुर्सी पर विराजमान हुए ने, तो श्री जी के चरण धोने की छबिल दासी बहुत अच्छा एकदम शुद्ध पवित्र जल लेके आते हैं और मुकुंद दासी भी इस सेवा में हाजिर रहते हैं। श्री जी के चरण कमल को प्रेम दासी धोते हैं। ये प्रेम दासी देखो श्री जी का वस्त्र पहनाने की भी सेवा करते हैं और यहाँ चरण धोने की सेवा में भी आते। साथ में केशव दासी भी चरण जब धो लिए बाद में रुमाल से केशवदासी पहुंचते कि मेरे श्री जी के चरण कमल है और परम धाम के चरण कमलों को याद करते हैं कि चरण निमख ना छोड़िए राखिए माहे नैना, ये चरण को याद करते। फिर फिर चरण को निरखिए रूह को यही लागी रट। और चरण के प्रकरण तो श्रृंगार ग्रंथ में सात आठ बार चरण परिक्रमा, कदम निस्बत, ऐसे ही कितने प्रकरण रखे। तो यहाँ जब चरण धोते होगे प्रेमदासी, तब परमधाम के मूल स्वरूप के चरण कमल को याद करते धोते हैं। और केशवदासी भी रुमाल से पहुंचते, नारायण दासी भी बहुत प्रेम पूर्वक श्री जी का चरण कमल रुमाल से पहुंचते हैं। और बनमाली दास भी श्री जी की दोनों चरणों की पिंडुरियों को पकड़कर दबाते हैं। और कैसा भाव लेते होगे चरण को दबाने के लिए। अभी वीरोबाई भी चरण दबा रही थी ना। परमधाम के पूर्ण स्वरूप का भाव लेकर साथ में लालदास जी भी रहते हैं। और आगे तब चिलमची लेकर नंदराम जी बैठते हैं और चरणामृत को प्रसादी के रूप में सबको बांटते हैं। और आगे स्वच्छ जल से श्री जी का हाथ धुलाने की सेवा छबील दास देखो ये सेवा करते हैं। इसी प्रकार प्रेमदासी भी रुमाल से श्री जी के हाथ को पोंछ दे। एक सुंदर साथ ने धोया, एक सुंदर साथ हाथ को पोंछ रहे। और श्री जी की कुर्सी के चारों ओर घेर कर बहुत सी महिला सुंदर साथ, नाम सुनिए ना, यह महिला सुंदर साथ कितनी बैठती है आसपास में घेर कर, इतनी गोदावरी बेन, मानवती, सुनिए सब महिलाओं का नाम, अम्बो, गौरी, मानवंती, गोदावरी और मान से माननी सखी, कैसी माननी किसको कहते हैं? वो अपने दिल में नहीं मान रखती है कि नहीं मैं क्यों राज्य को बुलाऊं, राज्य मेरे, मेरे को प्रेम करते, मेरे आशिक राज्य है ना, तो राज्य मेरे को बुलाएंगे, ऐसे मान करती है, इसको कहते हैं माननी सखी। तो यहाँ भी मान करती थी बंगला जी दरबार में और Prannath जी की सेवा में उपस्थित रहती। देखो जी, और दुर्गी बाई, ललिता, सुबा, खीमाई, सांबाई, लच्छोबाई, मातेन बाई, ऐसी बहुत सी सखियां धामधनी की कुर्सी को घेर कर बंगला जी दरबार में सखिया आसपास में कैसे खड़ी, जैसे याद करो ने, हम जब पुखराज पहाड़ में गए, ठीक है, तो बंगला जी दरबार हो, अधबीच का कुंड हो, ढपो चबूतरा हो, मूल कुंड हो, तो वहां भी सखिया कैसे राज जी को ढपो चबूतरे पर भी घेर कर बैठ जाती थी, ऊपर से महावन मधुवन के वृक्ष घेर कर रहते थे, और वहां भी कैसे राज जी के सामने नेत्र से नेत्र मिलाकर प्रेम भरी मीठी मीठी बातें होती थी। और कई बार पुखराज की आकाशी में हम दो हजार भोम ऊपर जब जाते थे तो वहां भी कैसे बाग बगीचे की और जो किनार की जो शोभा बनी है, वहां अलग-अलग स्थानों पर हम बैठकर राज्य के साथ कैसे सुख लेती थी। तो यहाँ धामधनी ने ये सुख को याद दिलाई, कहा बंगला जी दरबार में। और श्री जी जब कुर्सी पर बैठते थे तो काशी श्री जी का हाथ पकड़ते हैं, और जब श्री Prannath जी तखत पर विराजमान होते हैं तो उसी समय उका भाई, कल हमने सुना था, उका भाई क्या लेते हैं, कल भी बताया था, कलंगी लेके भेंट करते हैं कि लो श्री जी ये कलंगी फिर यहाँ लगाएंगे। और आगे इस प्रकार कई प्रेममय लीलाएं बंगला जी दरबार में होती है। यहाँ धामधनी ने बताया कि मैं इस जिह्या से महामती के धाम दिल में बैठकर क्या बताया कि इस जिह्या से मैं कितना वर्णन करूं। सुंदर साथ ने अनेक प्रकार से दिल में अनंत प्रेम भरकर कैसी सेवा की और धामधनी को रिझाया है। और वल्लभ भाई श्री जी पर, वल्लभ भाई श्री जी पर छत्र पकड़कर घुमाते हैं और लालदासी भी श्री जी का हाथ पकड़कर धामधनी को तख्त से उठाते हैं। और श्री जी तख्त से एक पाए, जो श्री जी का तख्त बना है सिंहासन, उसमें चार पाए पर मैंने कल बोला था कि बीच में सिलवट ना पड़ जाए, तो चारों पायों में एक दो रस्सी रहती थी डोरी, और नीचे फुंदन भी रहता था, और चारों पायों से ये पायों के साथ ये रस्सी से बांधा दिया जाता था, क्योंकि मैंने कल बताया था ना सुंदर साथ जी, तो ये चारों पायों में कौन कौन बांधते हैं, तो यहाँ बताया कि तख्ते एक पाए के फुंदन के बांधने की सेवा मानिक बाई करती है और दो लाल बाई, दो फुंदन बांधने की सेवा लाल बाई और एक घनश्याम भाई करते हैं। और आगे इसी समय सुदामा पुरटले पोरबंदर से कौन आई, फूलाबाई आई और ये भी सेवा में शामिल हो जाती है। और श्री राज जी का तखत, क्योंकि हमारे वनमाली दास और बहुत से सुंदर साथ ने धाम धनी की पूर्ण पहचान कर लिए स्वरूप की, तो सोने का तख्त बनाया था और ये तख्त की सुरक्षा और ये तख्त के देखरेख रखने की सेवा कौन थी, किसकी थी? बुद्धसेन भाई, जो साई भी देंगे और ये तख्त की देखरेख भी। देखो मैं दो बार इसलिए दोहरा रही हूं कि पता चले, बुद्धसेन भाई शाही रखे हैं, पहले ऐसी बॉल पेन वाली वो सिस्टम नहीं थी, तो शाही रखते हैं एक कुंजे में, और जो जो सुंदर साथ बंगला जी दरबार में बैठे वाणी कोई लिखते हैं, कोई अन्य धर्म शास्त्रों की साक्षियां देने वाली, कोई कोई जो धर्म ग्रंथों का कुछ कुछ लिखते रहते हैं, तो उसी समय बंगला जी दरबार बोलाते, बंगला जी दरबार में बुलाते, हे बुद्धसेन भाई आ जाइए, शाही चाहिए। तब बुद्धसेन भाई ये भी देते थे। तो ये सेवा थी और प्रेम और उमंग की चाल से श्री जी चलकर तख्त पर विराजमान होते थे। इसी समय केशवदास जी और शंकर जी दोनों बगल में खड़े होकर क्या करते थे, मोरछल लेकर खड़े हो जाते थे और राजी लटक मटक चाल से चलते, क्योंकि यहाँ धनी की चाल कोई त्रिगुणात्मक नहीं है, त्रिगुणातीत है। एक एक अंग में प्रेम और आनंद भरा हुआ है और राज्य का मुखारविंद मुस्कुराहट, हंसते हुए मुखारविंद की लालिमा देखो तो धामधनी ऐसी लटक मटक चाल से यहाँ आते हैं। जब दिन व्यतीत होने चार घड़ी शेष रहते, अर्थात साढ़ा चार बजता है। अब कितने बज गए? सुबह से छह बजे से शुरू किए सेवा, शाम के साढ़ा चार बज गए। इस समय सुंदर साथ को चितवनी द्वारा परम धाम चलने के बारे में विचार करते हैं, क्योंकि इसी समय परम धाम से इस खेल में हम आए थे। तो हम सुंदर साथ जी पांच मिनट में चितवनी के माध्यम से हम मूल मिलावे तक जाए। तो धामधनी साढ़ा चार बजे, मैंने कल भी वैसे तो बोला था कि सुबह को भी साढ़ा चार, चार बजे चितवनी होती थी, डेढ़ घंटे, और शाम को भी साढ़ा चार बजे डेढ़ घंटे चितवनी होगी, क्योंकि साढ़ा चार बजे हम परमधाम से इस खेल में आए हैं। तो यहाँ धामधनी बंगलाजी दरबार में चितवनी करवा रहे और परमधाम के अनंत आनंद में डूबने वाली हम सब ब्रह्मात्माएं, धामधनी के अनंत प्रेम में डूबने वाली हम सब ब्रह्मात्माएं सुन रही है। यहाँ धामधनी बंगलाजी दरबार से आगे चितवनी में क्या कह रहे हैं कि हे सुंदर साथ जी, अपनी सुरता को यहाँ से मृत्युलोक को पार करते हुए चौदह लोक अष्टावरण शून्य निराकार नारायण को पार करते हुए बेहद अखंड ब्रज रास योगमाया ब्रह्मांड को पार करते हुए दिव्य परम धाम की भूमिका में हमने प्रवेश किया। सर्वरस सागर को पार करते हुए छोटी रांग चार हर हवेली, वन की नहर और महावन, मधुवन और बड़ोवन और आगे जवेरों की नहर, अक्षरधाम, आगे सात वन केल लींबो अनार अमृत जाम्बू नारंगी और बट, बीच में जमुना जी, फिर रंगमहल की ओर सात वन, दोनों ओर रोस पर छुटक छुटक छे छे देहुरिया। और जब पाल पर चढ़े तीन सीढ़िया, पाल से आगे अमृतवन की बीच में जो दो मंदिर की चौड़ी रोस चांदनी चौक तक जा रही है हमारे आंगन तक, तो हम वहां चलते चलते चांदनी चौक में पहुंचे, जहां दो चबूतरा दाहिनी और बाहिनी ओर, उत्तर उत्तर की ओर लाल वृक्ष आम का और दक्षिण की ओर हरे वृक्ष। और जब हम सौ सीढ़ी चढ़ के बीस चांदा सौ सीढ़ी और धाम चौक में पहुंचे, दोनों ओर धाम चबूतरे, धाम दरवाजा दो भोम का, सिंदूरिया रंग की चौखट, हरे रंग की फ्रेम, दर्पण रंग के कमाड़, दरवाजे की शोभा को देखते हुए अंदर प्रवेश किया। अट्ठाईस थम का चौक पार करते हुए चार चौरस हवेली, प्रथम चौरस हवेली रसोई की, उसके बाद तीन चौरस हवेली पार करते हुए पांचवी गोड़ हवेली मूल मिलावा। बाहर हमने एक चौकर एक थंभों की हार देखी, फिर एक गोलाई में देखी, फिर अंदर एक मंदिर की हार देखी, फिर अंदर एक थंब की हार देखी, फिर कमर भर ऊंचे चबूतरे, चार और तीन तीन सीढ़ियां, और चबूतरे के किनार पर भी चौसठ थंभों की तीसरी हार, मध्य में मुलायम कोमल लाल रंग की गिलम, उसी के अंदर कई प्रकार की वेल फूल बूटों की चित्रकारी अनेक रंगों से जड़े हुए।
सोने के तार से जड़े हुए। और जब हम मध्य में पहुंचे तो कंचन रंग का सिंहासन, तिनके छह पाए छह डांडे, और सिंहासन के नीचे हजार पंखुड़ी वाले कमल के फूल जो गालीचे के अंदर की चित्रकारी है, उसी के ऊपर एक कंचन सोने के सिंहासन, इनके छह पाए छह डांडे, एक एक डांडे में दस दस रंग झवेरों की झलकार कर रहे हैं। और ऊपर छतरिया, घूमट कलश ध्वजा और श्री राजी श्यामा जी युगल स्वरूप बीच में विराजमान है। एक गादी, दो चाकले, पांच तकिए और युगल स्वरूप, मूल स्वरूप कैसे शोभायमान हो रहे हैं। और राजी और श्यामा जी के दोनों के चरण कमल नूर की चौकी पर विराजमान है। और चबूतरे की और भी शोभा देखे तो किनार पर थंभों से लगते हुए साठ तकिए चारों दरवाजों को छोड़कर, ऊपर हरे रंग के चंद्रवा, मोतियों की झालर और जो नूर उठ रहे कहाँ के, और जो राज्य श्यामा जी बीच में युगल स्वरूप सिंहासन पर विराजमान है, चरण कमल में बारह हजार ब्रह्मात्माएं एक दूसरे के गले में आपस में कैसे जुड़कर एक अनार की कलियों की समान बैठी हुई है। उनके वस्त्र आभूषण के अंदर से कितना नूर निकल रहा है। बीच में युगल स्वरूप का नूर, सिंहासन का नूर, चंद्रव का नूर, नीचे गिलम का नूर, थंभों का नूर, तकिए का नूर, ये सब नूर आसमान तक जहूर कर रहे हैं। तो ये शोभा को हे सुंदर साजी तुम देखो, ये धामधनी ने हमको चितवनी के माध्यम से ये दिखाया। और आगे जब दाएं बाएं सुंदर साथ बैठ गए हैं और धामधनी की चितवनी सुनते हैं और उस मार्ग पर चलने का आगे विचार करते कि देखो हमारे धामधनी हमको आत्मा के स्वरूप को लेकर कैसे सैया हब हम धाम चलते, चलो चलो रे साथ जी आपन जइए धाम, सैया अब हम धाम चले।
कैसे? तो ये तन को छोड़कर नहीं, कोई ये तन को मर जाने की बात नहीं करे, उसी के अंदर जो तुम्हारी आत्मा बैठी है उस आत्मा को लेकर सुंदर साची मूल मिलावे में चलो, जहां तुम्हारा परात्म तन बैठा युगल स्वरूप के चरण कमल में। तो ये शोभा धामधनी ने बताई। उसी समय महाराजा छत्रसाल जी पधारते हैं और वो भी सेवा में सम्मिलित हो जाते हैं। बहुत ही प्रेम पूर्वक प्रियतम अक्षरातीत की सेवा करते हैं। महाराजा छत्रसाल जी के अंदर शाकुंडल की आत्मा है और तन मन धन से वो न्योछावर हो गई है। परम धाम की चितवनी का जब समय आता, उसी समय गोकुल श्री जी के तख्त के सामने आकर प्रार्थना करते। क्या करते कि हे धामधनी, हम सब सुंदर साथ को इस माया के खेल से शीघ्र अति जल्द से जल्द धामधनी निकाल दीजिए। बस हमारे कोई मनोरथ, कोई इच्छा हमारी यहाँ नहीं रही, बस सब मनोरथ पूर्ण हो गए हैं। आप जल्दी से हमको माया के अंदर से निकालिए। अक्षरातीत श्री जी तख्त पर बैठे हैं और सुंदर साथ की ओर से जो अर्जी प्रार्थना की, की जा रही है वो प्रेम से सुनते हैं और आगे श्री जी स्वीकार भी कर लेते हैं। और सुंदर साथ अर्जी आगे आएगी। अभी यहाँ सिर्फ बताया है कि सुंदर साथ क्या अर्जी करते कि धामधनी आपने बहुत ही संसार में सुख दे दिया, जो हम परम धाम में नहीं जान पाए थे, ये सब सुख इस मायावी जगत में रहते रहते हमको आपने अनुभव करा दिया। हमारे साथ रहकर इतना नहीं, हमको यहाँ भी धन्य धन्य किया और इत भी धन धन और उत भी धन धन किया। तो धामधनी अभी हमारी कोई मनोकामना इस संसार में बाकी नहीं रही है। पुनः सुंदर साथ ऐसे बार बार सेवा में शामिल रहते हैं। और आगे क्या बताया कि जब ये चितवनी का समय चलता होता तब सुरक्षा के लिए वहां तो धामधनी अक्षरातीत स्वयं विराजमान है, परम धाम की मोमी ने वहां कोई सुरक्षा की जरूरत तो नहीं पड़ती, लेकिन धामधनी ने एक भाव लिया है। और इसी समय लालदासी तत्पश्चात संत, संतदासी ढाल तलवार लेकर कैसे दरवाजे खड़े रहते। आज भी हम घूमर जी में प्रवेश करेंगे या बंगला जी में, चारों ओर दिशा के दरवाजे हैं ना, वहां से हम प्रवेश करते हैं ना, तो वहां भी एक, आ, मिट्टी के वो स्टैच्यू बना के ऐसे ढाल और तलवार वाले चित्र बना के खड़े किए हैं। तो यहाँ भी बताया कि तभी भी सूरत सिंह जी रामनगर में जो मिले थे वो भी धनुष बाण तरकस लेके वहां खड़े रहते, क्योंकि एक श्री जी को रिझाने का एक भाव है। और घनश्याम भी बर्छी लेके वहां खड़े रहते और धामधनी की सेवा करते हैं। श्री बाई जी मकरंद जी के हाथ में इसी समय फिर क्या होते हैं, श्री बाई जी मकरंद जी के हाथ में आभूषण भिजवा देती है कि जाओ तुम श्री जी के पास लेके हाजिर करो। और प्रतिदिन यह आभूषण बाई जी मकरंद जी के हाथी भिजवाती थी और चांदी के थाल में श्री जी का आभूषण भरकर मकरंद जी श्री जी के सामने लाते हैं और चांदी के थाल के हाथ हाथ में पकड़ते रहते हैं। और महाराजा छत्रसाल जी उसमें से आभूषण लेके श्री जी को श्रृंगार कराते हैं। क्या क्या कराते हैं यहाँ बताया कि गले में दो मोतियों की माला, एक सोने का हार भी पहनाते हैं। और महाराजा श्री जी के गले में नंगों से जड़े हुई दो दुगदुगी लोकेट भी पहनाते हैं और जिनमें जड़े हुए माणिक से इतनी ज्योति निकल रही है सुंदर साथ जी कि जिसकी शोभा इन मुख से नहीं हो पाती। महामती जी क्या कहते हैं कि मेरे धाम धनी ने गले में हार धारण किया है, उसकी ज्योति का वर्णन इस झूठी जुबा से कैसे हो सके। और श्री जी के गले में चंद्रहार, एक और भी चंद्रहार भी झलकार कर रहा है, उसके आगे चंपकली का भी हार सुशोभित हो रहा है, गले में सोने की कंठी भी सुशोभित हो रही है। तो ये हमारे धाम धनी को कौन श्रृंगार करा रहे? छत्रसाल जी महाराज। एक मोतियों की एक और भी माला है, नीचे मोती ऊपर माणिक जड़े हुए हैं माला के अंदर, और नंगों से जड़ा हुआ यह आभूषण श्री जी के कंठ में सुशोभित हो रहा है। श्री जी के पाग, धामधनी ने काल में बताया था ना कल कि सिर पाग बांधी अक चतुराई सो अके पेच हाथ में ले, तो यहाँ भी बताया कि श्री जी के पाग के ऊपर चारों ओर लटकी हुई चंद्रिका, मैंने बताया नहीं मोतियों की जो लहरें रहती ना उसको कहते हैं चंद्रिका। तो यहाँ बताया कि श्री जी के पाग के ऊपर चारों ओर लटकी हुई चंद्रिका कमल के समान सुशोभित हो रही है। पाग के किनार जो किनार होती मोती लटक रहे हैं, ऊपर हीरो की ज्योति भी जगमगा रही है। और महाराजा छत्रसाल जी श्री जी के हाथों में पोंची बांधते हैं। और आगे बताया कि ये पोंची में क्या क्या नंग है, तो हीरा माणिक झलकार कर रहे हैं। और महाराजा छत्रसाल जी की एक ये विशेष सेवा रहती है, क्योंकि पहचान अक्षरातीत के स्वरूप में के लिए ये साक्षात तुम अक्षरा थी तो हम चिन्हे तुम्हें बनाय। श्री जी की सभी अंगुलियों में देखो सब श्रृंगार करवाए, सभी अंगुलियों में महाराजा छत्रसाल जी जो मुद्री उसमें नाप की होती उसी में पहनाते, उसी के नाप की उसी में पहनाते। वैसे सब अंगुलियों में मुद्री अंगूठी अंगूठे के अनुकूल पहनाते हैं। और श्री जी छत्रसाल जी की सेवा स्वीकार भी प्रेम से कर लेते हैं। महामती कहे मोमिनो ये चौथे पहर के बिरत, अब कहो पहर पांचवा सुनियो तन मन हित। महामती जी क्या कहते हैं कि हे सुंदर साथ जी, मैंने तुमको यह अभी चौथे पहर की बीतक की है, अब मैं पांचवें पहर की बीतक सुनाने जा रहा हूं। और आगे क्या बताया, अपने तन मन में प्रेम भरकर, बार बार क्या कहते, आत्मा के कानों से, आत्मा के नेत्रों से। यहाँ क्या बताया, तन और मन में प्रेम भरकर। आप चर्चा सुनिए। अब कहू पहर पांचवा आया जब बखत, हुआ समय बैठन का ऊपर इन तखत। अब पांचवें पहर कहाँ से शुरू होता है सुंदर साजी? पांचवा पहर छह बजे से नौ बजे तक का समय में होने वाली लीला का वर्णन मैं करता हूँ। इस समय तख्त, तख्त से ऊपर श्री जी विराजमान होने का समय होता है। यहाँ क्या बताया धामधनी ने कि हे सुंदर साजी, पांचवें पहर का वर्णन शुरू करने जा रहा हूं, तो यहाँ तुम अपने तन मन में प्रेम भरकर सुनिए। और आगे जो छह बजे से नौ बजे तक का जो समय है शाम का, उसी समय श्री जी सिंहासन पर तख्त पर विराजमान हो गए। ये समय की वर्णन करे। तभी कौन कौन इस सेवा में आते? लच्छो बाई धाम धनी को प्रार्थना करती है कि धनी आज किस घाट पधारेंगे। हम राज जी को रोज यहाँ छह बजे से बताया, हम परम धाम में तीन बजे, तीन बजे र-, नीला नपीला मंदिर में जाते थे ना, मैंने कल भी बताया था, परसों भी बताया था कि वहाँ तीन पहर की लगातार लीला रहती है तीसरी भूमि में, सुबह के छह बजे से नौ, नौ से बारह और बारह से तीन बजे तक, तीन, तीन पहर की लगातार तीसरी भूमि की लीला रहती। तीन बजे हम रोज नीला नपीला मंदिर में जाते, वहाँ पान के बीड़े, फल, ये सब आरोगाते राज जी को हल्के से आहार करवाते। और फिर हम क्या पूछते, धनी आज किस पक्ष में जाना है। तो जब राजी ने पाट के घाट क्यों लिया इस चर्चा में, कि जब इस संसार में आना था हमारा सबका, मैंने अभी आगे बताया ना, कब आए हम, साढ़ा चार बजे। तो उसी दिन, दिन कहाँ था वो, तब एकम का दिन, पड़वे का दिन था, एकम का दिन था। तो पड़वे हम कहा जाते, पड़वे को धनी पाट के घाट पधारते, तो एकम के दिन हम पाट के घाट पधारते थे। तो तब साढ़े चार का समय था और पाट के घाट जाना था, आ, आ गए कहाँ, माया के घाट। इसलिए राजी ने पाट के घाट बताया ने कि लच्छो आई बोले कि आज कौन से घाट पधारना है धनी। तो राजी बोले आज तो माया के घाट जाना है, पाट के घाट तो हम अनादिकाल से जा रहे हैं। हे लच्छो भाई, धामधनी उत्तर देते आज पाट घाट पर पधारेंगे धामधनी। तो हमारा पाट घाट जमुना जी जो हमारी बह रही ने, मैं दो तीन बार बता दिया इसलिए विस्तार से नहीं कहूंगी। पुखराज से प्रकट होती है और जब पूर्व की ओर बहती है ना तो उत्तर की ओर केलपुल और दक्षिण की ओर बटपुल और बीच में पाट के घाट आए हैं, अक्षरधाम की ओर और हमारी ओर डेढ़ सौ मंदिर के लंबे चौड़े और जल में भी नीलवी के सोलह थंब लगे हैं, उस पर पाट पड़ जाता जलरोस के बराबर और उसी ऊपर भी फिर थंब लगते हैं, तो ये थंब के ऊपर फिर छत ऊपर दिहोरी बन जाती है। तो ये जो पाट का घाट बना है दोनों ओर डेढ़ सौ डेढ़ सौ, तो बीच में दो सौ की जगह रही, ठीक है, उसमें जल प्रवाहित होता है। और यहाँ जो थंब लगे पाट के घाट के नीचे, उसमें से भी घड़नाले के अंदर दो थंबों के बीच के अंदर ये प्रवाह जल का अविरत बह रहा है। तो ये पाट के घाट जाना है, ये राज जी ने बताया। फिर आगे बिहारी दासी तखत के ऊपर बिछोने बिछाते हैं। ये तखत के ऊपर रुई का गद्दा भी बिछाया जाता है और पतली ऊपर चादर भी बिछाई जाती है। तत्पश्चात ओढ़ने के लिए एक बड़ी चादर भी रखी जाती है। श्री राज तखत के बगल में जब दूसरे तखत पर श्री बाई जी के लिए भी गादी बिछाई जाती है, जिसके चारों कोनों को तान कर बिहारी दास जी अच्छी तरह से ये व्यवस्थित कर देते हैं। श्री जी की सेवा में कौन कौन है, अभी सेवा का ही नाम है। दीपक, मानिक बाई, करमेती खड़ी रहती है और धाम धनी को रिझाती रहती है, अपनी आत्मा को आहार हर प्रकार वो सुख देती रहती है। और सुखपाल में बैठकर देखो, हम परम धाम में भी सुखपाल तख्तरवा में बैठकर जाते थे ना, तो हमारे सब सुंदर साथ ने बाजूराज जी के अंदर थी तो अमलावती की आत्मा, लेकिन सब सुंदर साथ ने श्यामा जी के स्वरूप में रिझाया। तो यहाँ दिल में क्या भाव लिया कि चलो हमारी श्यामा जी नीचे क्यों चले, सुखपाल में बैठा कर हम कोठा मंदिर से श्री जी के पास लेके जाए। तो बाईजूराज जी सुखपाल में बैठकर कोठा मंदिर से श्री जी के पास आती है और भोजन करने के लिए प्रेम भरे शब्दों में मीठी बातें करती है। उसी समय कौन कौन सेवा में रहते हैं, तो मथुरी हिम्मतबाई श्री जी को भोजन कराने के लिए थाल लेकर आती है। उसमें बहुत सी साग सब्जी कई प्रकार की कटोरियां थाल में सजाए रखती है। और महाराजा छत्रसाल जी और श्री बाई जी श्री जी को भोजन कराने के लिए बैठते हैं और मानिक बाई भी प्रेम पूर्वक श्री जी के हाथ धुलाती है और बहुत ही प्रसन्न होकर धामधनी इस सेवा को स्वीकार करते हैं। महाराजा छत्रसाल जी श्री जी को हाथ पहुंचने के लिए फिर बाद में रुमाल भी देते हैं। एक रुमाल अपने मुख को बांध कर वे धामधनी को, देखो श्री जी को जब पोढ़ा वो भोजन कराते थे ना, उसी समय मुंह पर एक कपड़ा बांध देते, क्योंकि हम बोले तो अंदर से थूक या हमारा श्वास श्री जी सामने बैठे ने भोजन करे तो उसी थाली में ना गिरे, हमारा श्वास उधर की ओर ना जाए। तो कितनी सावधानी से श्री जी को भोजन एक मुँह पर बांध देते थे और एक हाथ में रखते थे। यहाँ बिहारी दास ही अपने मुख पर, देखो एक बिहारी दास भी अपने मुख पर आडा रुमाल बांधकर श्री जी की सेवा करते हैं और सब महिला सुंदर साथ अपने धाम धनी की सेवा की आशा से पास में खड़ी है। और महाराजा छत्रसाल जी श्री जी के आगे भोजन का जब थाल रखते हैं और उन्हें भोजन कराने के लिए बहुत ही निकट बैठे रहते हैं, उनकी सेवा पर अत्यधिक प्रसन्न होकर श्री जी बहुत ही मधुर भाषा से उनसे बातें करते हैं। चलो ये पेज तक ले लूं, बाद में नहीं लेना, ठीक है। और कैसे सुंदर साथ वहां मधुर वाणी गाकर धामधनी को प्रेम पूर्वक रिझाते हैं। और श्री राज जी जब भोजन करते हैं उसी समय बाई जी भी प्रेम भरी बातें करती है, श्री जी भी बहुत प्रसन्न होते हैं और बगल बगल में भी तख्त पर बैठे, लेकिन बाई जी मना करती है। श्री जी क्या कहते हैं कि बाई जी मेरे पास ही बगल में तख्त पर बैठ जाइए सिंहासन पर, लेकिन बाई जी मना कर देती है। और बाद में श्री जी को जल पिलाने के लिए छबीलदास आ जाते हैं और सोने के सुंदर कटोरे में जल लेकर, क्योंकि सर्दी की ऋतु है ना, इसलिए गुनगुने पानी लेकर छबीलदास हाजिर करते हैं। छबीलदास श्री जी को कोई विशेष वस्तु खिलाने के हेतु अपने घर से कई मसाला और आदि, कई मेवा मिठाई और भी चीजें लेकर आते हैं और Prannath जी को आगे भोग लगाते हैं। और Prannath जी हमारे धाम के धनी भी कितना प्रेम पूर्वक आरोगते हैं। धाम धनी भोजन करने के बाद पश्चात सुंदर साथ थाल भी उठा लेते और महाराजा छत्रसाल जी अपने हृदय में बहुत ही आनंदित होकर श्री जी की सावधानी पूर्वक कुल्ला कराते हैं। उसी के बाद मानिक बाई Prannath जी के लिए कहवा, पहले वो कहवा बना के लाते थे, ये लाती है और गंगादास भी उसी साथ सेवा में रहते हैं। कल्याण बाई भी श्री जी जब भोजन प्रसाद आरोग्य लिया ने बाद, और सुंदर जी हम दोपहर का भोग वो बोलते हैं, सैया केती बन में जावे, साक पान मेवा सब ल्यावे। और शाम का भोग हम क्या बोलते हैं, केसर बाई के मोहल पधारो, रण पखारो ले जारी हो भला मारा, नूर की चौकी दारू मंदिर में, तापर श्यामावर आए हो वाला मारा, लाड बाई जी थाल लैयावे।
पकवान बहुत बनाई हो वाला मारा जे मात राज श्यामा जी सुख। तो यहाँ क्या बताया, और रात को हम ये भी भोग बोलते हैं, नगन जड़ित चौकी पर दो श्री जुगल स्वरूप बिराजे हो वाला मारा धरो हे थाल आगे हित चित सो षटरस व्यंजन साज। और हम छत्रसाल जी का भी एक भोग बोलते, जेवन आ ये श्री राज महाराज भवन में दीन दयाल अचल सुखदायक ब्रह्म सृष्टि सिरताज महाराज। हम भोग वाली चौपाई सिर्फ बोल दे, बाकी तो हम दो दिन में सुन लिया है। बहु पकवान मीठा आई जो मेवा साक पान ध्रुत ताज महाराज भवन। उसके आगे की चौपाई में दूध दधी और माखन मिसरी वन फल अनेक इलाज महाराज भवन। और ये आरक्त कौन है? जेवत राज श्यामा जी सुख पा साहेब गरीब निवाज अचवन करी मुख पान सुवासित Satguru सत्य जहाज। तो सुंदर साथ जी यहाँ जो भोग आया शाम का है ना, ये सुबह का नहीं है, तो तीजी भोम की वो आती, ठीक है, ये शाम का है। तो यहाँ भोग आरोग्य के बाद कुला कराया और छत्रसाल जी ने तो करवाया, आगे हमने देखी नहीं, इसलिए मेरे को ये भोग याद आ गया। और उसी के बाद जब पान का बीड़ा भी, तब महाराजा छत्रसाल जी भी पान का बीड़ा तैयार करते और बाई जी भी तैयार करती है। और छबीलदास और मजली महारानी, देखो छत्रसाल जी की सुशीला महारानी भी सुपारी देने की सेवा करती है। उसके साथ कौन कौन रहते, शंभू, ओका, जसिया फूलों की कलगी बनाकर लाते हैं, जिनके साथ धामधनी स्वयं अपने हाथों से लेते हैं और कैसे प्रेम भरी सेवा करते हैं। और महाराजा छत्रसाल जी अपने हाथों से कलगी बनाते हैं। देखो हमने एक जगह देखा कि कई बार बाजार से भी कलगी लेके आते थे, अपने परिवार से भी आती थी। और यहाँ महाराजा छत्रसाल जी भी हाथ से कलगी बनाते हैं और कुछ झुकी हुई शोभा वाली वो बनाते हैं और श्री जी के सिर पर बांध देते हैं। मुकुंदासी तुरा तथा पंखों से बनी हुई कलगी लेकर आते, सबने अपने अपना भाव रहता है ना, और धामधनी अपने सिर पर धारण करते हैं और कलगी से निकलती हुई किरणें पूरे आसमान में जलकार कर रही है। और यहाँ महाराजा छत्रसाल जी के आगे चौपाई में बता दिया कि वहां से भी कलगी आती थी श्री जी की सेवा में, और आगे महाराजा छत्रसाल ने अपने हाथों से बनाई। तो सब सुंदर साथ श्री जी को श्रृंगार कराने में अपने दिल में पूरा प्रेम भाव भरकर कैसे रिझा रहे। और अंतिम हम चौपाई को यहाँ दोहरा दे, बोलो श्री प्राणनाथ। तो ये सुंदर साथ जी, हमने पांचवें पहर में हमारे सुंदर साथ ने धामधनी के स्वरूप की पहचान कर कर कैसे रिझाया, ये घटनाक्रम को हमने सुना। और आगे हम आगे की चर्चा में सुनेंगे, तो हम यहाँ चौपाई दोहरा दे। महाराजा के रावर से आवती कलगी हार, चित माफक अपने शोभित दे महाराजा अपने लार, दे महाराजा अपने लार। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की, श्री Satguru महाराज की प्रणाम। सुंदर साथ जी।